Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Martial Peak chapter 1011 से 1020। पहाड़ की चोटी पर समतल जमीन पर सबकी आंखें उत्साह की रोशनी से भर गईं। डार्क स्टार क्या है? देवेश ने मुड़कर पूछा। आमतौर पर यह शब्द उन सितारों को संदर्भित करता है जिन्हें अभी तक खोजा नहीं जा सका है और विकसित नहीं किया गया है। शेन तू ने उज्ज्वल अभिव्यक्ति के साथ कहा, जल्दी से समझाते हुए, संपूर्ण हैंग लो स्टार फील्ड वर्तमान में कई बड़ी ताकतों के बीच विभाजित है, लेकिन अभी भी कुछ जगहें हैं जहां पहले कोई नहीं गया है और ऐसी जगहें हैं जहां कोई जाने की हिम्मत नहीं करता है। इन अज्ञात क्षेत्रों में विशेष तारे हो सकते हैं, ये तारे डार्क स्टार्स हैं। प्रत्येक डार्क स्टार का मतलब एक लावारिस क्षेत्र है जिसमें शायद अद्भुत धन और आपूर्ति शामिल है। इन वर्षों में प्रमुख ताकतों ने डार्क स्टार्स की खोज और विकास के लिए सभी महत्वपूर्ण संसाधन समर्पित किए हैं और कुछ ऐसे खोजने की उम्मीद की है जो सामान्य से हटकर हों। कड़ाई से बोलते हुए अराजक रसातल के सितारे भी मुश्किल से डार्क स्टार्स के रूप में योग्य होते हैं। देवेश ने सिर हिलाकर संकेत दिया कि वह समझ गया है। लेकिन इस वरिष्ठ के शब्दों से क्या ऐसा नहीं लगता कि हम अभी भी अराजक खाई में हैं? जाहिरा तौर पर देवेश ने पहले ही अपने ज्ञान सागर में रहस्यमय स्टार चार्ट के माध्यम से इस बात की पुष्टि कर दी थी, इसलिए उसे कोई आश्चर्य नहीं हुआ। क्या आप सभी ने ध्यान नहीं दिया कि इस स्थान की विश्व ऊर्जा अराजक रसातल से भी अधिक समृद्ध है? बूढ़े व्यक्ति ने आगे कहा, यह स्वाभाविक रूप से है क्योंकि अराजक रसातल की सारी ऊर्जा इस स्थान की ओर एकत्रित होती है। हालांकि यह जगह एक पिंजरा है। विश्व ऊर्जा की कोई भी आभा कभी भी बाहर नहीं निकलती है, इसलिए वर्षों में यह अंतः इतनी एकाग्रता तक पहुंच गई। यदि यह तथ्य न होता तो इस बूढ़े मालिक को यहाँ रहने में कोई आपत्ति नहीं होती। आखिरकार यह स्थान खेती के लिए स्वर्ग है। वरिष्ठ, आपने कहा था कि यह जगह एक पिंजरा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम भी यहीं फंस गए हो? लू गुई चेन का चेहरा बदल गया। उन्होंने और यूशी दोनों ने कुछ समय पहले आकाश का पता लगाने के लिए अपने स्टार शटल का उपयोग किया था, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वे कितनी दूर उड़ गए। वे सूर्य, चंद्रमा, सितारों या किसी भी विशिष्ट दृश्य को देखने में असमर्थ थे जो तारों से संबंधित होना चाहिए आकाश। वे केवल तैरते हुए महाद्वीप के चारों ओर उड़ने में सक्षम थे। वे जानते थे कि वे यहाँ पूरे तैरते महाद्वीप को ढकने वाले सात रंगों वाले आकाश के कारण फंसे हुए थे, लेकिन उन्होंने बस यही सोचा था कि यह किसी प्रकार की गहरी बाधा थी जिसे बूढ़े व्यक्ति ने खड़ा किया था। लेकिन अब ऐसा लगता है कि ऐसा बिल्कुल नहीं था। लू गुई चेन के शब्द बूढ़े व्यक्ति की दुखती रग पर चोट करते प्रतीत हो रहे थे, जिससे उसका चेहरा उदास हो गया और उसके शरीर से एक मोटी द्वेषपूर्ण आभा फूट पड़ी और वह क्रूरतापूर्वक चिल्लाया, हाँ, यह बूढ़ा स्वामी वास्तव में यहाँ फंसा हुआ है।
इसके अलावा मैं लगभग 2000 वर्षों से यहाँ फंसा हुआ हूँ। 2000 साल सभी की तेज साँसें लेने की आवाज़ ऐसी लग रही थी जैसे सभी की निगाहें बूढ़े व्यक्ति की ओर थीं। जब यह बूढ़ा मास्टर पहली बार यहाँ फंसा था तो वह एक मामूली पात्र था जो अभी अभी सेंट किंग क्षेत्र में घुसा था, लेकिन अब हे हे, वह हंसा, उसकी अभिव्यक्ति एक अडिग भावना से भरी हुई थी, जैसे कि उसने ऐसा किया हो, किसी को उसकी आँखों में मत डालो। यहाँ हर कोई समझ गया कि वह क्या कहना चाहता था, जिससे वे अनजाने में गटक गए। उनके सामने रहस्यमय बूढ़ा व्यक्ति निश्चित रूप से एक स्टार मास्टर के तुलनीय चरित्र था। क्या मैं वरिष्ठ का सम्मानित नाम पूछ सकता हूँ? यूशी ने विनम्रता से पूछा। इस तरह के एक मास्टर के सामने उसने अपने रुख को बहुत कम करते हुए लंपट व्यवहार करने की हिम्मत नहीं की। बूढ़े व्यक्ति की त्योरियाँ चढ़ गईं और वह सोच में पड़ गया। ऐसा लगता है कि उसने काफी समय से अपना नाम नहीं बताया था और कुछ देर तक उसे याद भी नहीं रहा। एक क्षण बाद उसने बस इतना ही कहा, मेरा नाम पूछने की जहमत मत उठाओ, कुछ भी नहीं, आप इसे वैसे भी पहचान लेंगे। जाहिर तौर पर वह अपना नाम उजागर करने से हिचक रहे थे, लेकिन जब सभी ने इस बारे में सोचा तो वे उसकी भावनाओं से सहमत हुए। यदि वह 2000 साल पहले यहाँ फंसा हुआ था और उस समय सिर्फ एक संत राजा था तो वह वास्तव में उन्हें नहीं जानता होगा। फिर हमें सीनियर को कैसे संबोधित करना चाहिए? लू गुई चेन ने पूछा। हालाँकि वह और यूशी दुश्मन थे, लेकिन जब उन्होंने इस बूढ़े व्यक्ति से बात की तो उन दोनों ने एक दूसरे के साथ काफी अच्छा समन्वय किया। गुईजू, अब से आप इस पुराने मास्टर को गुईजू कह सकते हैं। गुईजू भीड़ अवाक रह गई। वरिष्ठ गुईजू, 2000 वर्षों तक यहाँ फंसे रहने के बाद क्या ऐसा हो सकता है कि आपको कोई रास्ता नहीं मिल सका? लू गुई चेन ने साहस जुटाया और पूछा, अगर यह बूढ़ा व्यक्ति जो खुद को गुईजू कहता है उसे भी भागने का रास्ता नहीं मिल रहा है तो उन्हें इसके बारे में सोचने की जरूरत नहीं है। यह एक ऐसी जेल थी जो एक मूल राजा को भी फंसा सकती थी। गुईजू ने अपना सिर हिलाया। यहाँ का स्थान बहुत अजीब है और अराजक रसातल के केंद्र में स्थित है, जो इसके सभी अराजक ऊर्जा क्षेत्रों से ढका हुआ है। सामान्यतः इसे पाया या देखा भी नहीं जा सकता, केवल विशेष परिस्थितियों में ही यह स्थान बाहर के लिए खुलेगा। विशेष परिस्थितियां? लू गुई चेन ने आश्चर्य से पूछा। जब आप सब यहाँ आए तो क्या हुआ? इस बूढ़े मास्टर को बताने की जरूरत नहीं है। सभी को अचानक अराजक रसातल में डोमेन विस्फोट और उनके स्टारशिप को निगलने वाले विशाल ब्लैक होल का दृश्य याद आ गया, जिससे उनमें भय की लहर दौड़ गई। हालाँकि वह क्षण बहुत छोटा है, भले ही यह बूढ़ा स्वामी इस स्थान से भागने का अवसर लेना चाहता हो, यह बिल्कुल संभव नहीं है। गुईजू ने आह भरी। जाहिरा तौर पर जब लोगों का आखिरी समूह इस तैरते महाद्वीप पर आया था तो उसने ब्लैक होल की उपस्थिति पर भी ध्यान दिया था, लेकिन उस समय तक वहां से निकलने की कोशिश करने में बहुत देर हो चुकी थी। यह बूढ़ा गुरु 2000 वर्षों से यहीं फंसा हुआ है। उस दौरान कुछ लोग संयोगवश यहाँ आ गए। सच कहूं तो आप तीसरा समूह हैं और सबसे बड़ा भी। अंतिम दो समूहों में केवल मुट्ठी भर लोग थे। उन्हें क्या हुआ? यूशी ने पूछताछ की, लेकिन तुरंत एहसास हुआ कि उसने गलत सवाल पूछा था। उसका सुंदर चेहरा तुरंत पीला पड़ गया। उन लोगों का क्या अंत हुआ, इस पर विचार करने की आवश्यकता ही न रही। या तो वे यहाँ के अंतहीन अलगाव और अकेलेपन को झेलने में असमर्थ थे, या फिर उन्हें गुईजू ने मार डाला। वह बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा था कि किसी के साथ आसानी से घुलना मिलना आसान हो।
यह यहाँ उनमें से लगभग एक सौ का अंत भी हो सकता है। गुईजू ने आगे कहा, पहली सहस्राब्दी तक यह बूढ़ा गुरु यहाँ फंसा हुआ था। उसने खुद को विकसित करने और अपनी ताकत बढ़ाने के लिए समर्पित कर दिया, जबकि दूसरे हजार साल भागने के तरीकों की तलाश में बिताए। और अब आखिरकार इतने समय के बाद इस बूढ़े मास्टर ने एक रास्ता सोचा। जैसे जैसे वह बोलता गया, वह और अधिक उत्साहित होता गया। उसके चेहरे पर आत्मसंतुष्टि का भाव भी दिखाई देने लगा। लू गुई चेन और यूशी दोनों की आंखें अचानक चमक उठीं क्योंकि वे समान रूप से घबराए हुए और उत्साहित महसूस कर रहे थे। यदि गुईजू के पास यहां से भागने का कोई रास्ता होता तो एक मौका था कि वे उसे अपने साथ ले जाने के लिए मना सकते थे। गुईजू के शब्दों ने उन्हें आशा दी थी। सीनियर गुईजू, अगर यह सुविधाजनक हो तो क्या आप हम जूनियर्स को साथ ला सकते हैं? लू गुई चेन ने जल्दी से पूछा, इस डर से कि यूशी बढ़त ले लेगी। मुझे पता है आप क्या कहना चाहते हैं, गुईजू ने उपहास किया। अच्छा, इस बूढ़े मास्टर के भी ऐसे इरादे थे। लू गुई चेन और यूशी दोनों के चेहरों पर गंभीर और आशा भरी झलक सदमे में बदल गई क्योंकि एक बुरी भावना अचानक उनके दिलों की गहराई से उभर आई। यदि गुईजू ने मना कर दिया होता तो उन्होंने इसके बारे में ज्यादा नहीं सोचा होता, लेकिन उसके इतनी आसानी से सहमत होने से वास्तव में उन्हें कुछ संदेह हुआ। लू गुई चेन और यूशी दोनों ने गुप्त रूप से महसूस किया कि गुईजू कुछ साजिश रच रहा था। वे थोड़ा असहज हो गए और वे जो भी शब्द कहने की योजना बना रहे थे उसे तुरंत निगल गए। इसके बजाय उन्होंने गुईजू के जारी रहने का इंतजार करना चुना। इस पुराने मास्टर की विधि केवल कुछ ऐसी चीज है जिसे उन्होंने सोचा था, लेकिन अभी तक सत्यापित नहीं किया गया है। यह प्रभावी है या नहीं, इसकी गारंटी तो यह बूढ़ा मास्टर भी नहीं दे सकता। यही कारण है कि मुझे आप सभी की सहायता की आवश्यकता है। यदि यह सफल होता है तो यह बूढ़ा गुरु आप सभी को अपने साथ बाहर लाएगा, लेकिन यदि यह विफल हो जाता है तो आप अनुचित होने के लिए केवल स्वर्ग को दोषी ठहरा सकते हैं। आप क्या सोचते हैं? गुईजू ने मुस्कुराते हुए पूछा। लू गुई चेन और यूशी ने एक दूसरे पर नजर डाली। उनके चेहरे पर असहायता का भाव झलक रहा था। इससे पहले कि लू गुई चेन और यूशी ने सिर हिलाया, हम वरिष्ठ के आदेशों का पालन करेंगे। अपनी बाहें पीछे मोड़कर वे जानते थे कि गुईजू के प्रस्ताव को अस्वीकार करने का कोई विकल्प नहीं था, इसलिए वे तुरंत सहमत हो गए। मेरी तलवार यूनियन को भी कोई आपत्ति नहीं है, हम सीनियर के आदेशों का पालन करेंगे। यूशी को अपने दिल में कड़वाहट महसूस हुई और अनिच्छा से सहमत हो गई। अच्छा अच्छा, बहुत अच्छा, आप सभी बहुत आज्ञाकारी हैं, इससे यह बूढ़ा मालिक प्रसन्न होता है। आइए अब और समय बर्बाद न करें। गुईजू ने मुस्कुराते हुए अपने सफेद नुकीले दांतों को दिखाते हुए जमीन में कुछ ऊर्जा स्पंदन भेजते हुए जटिल हाथ सीलों की एक श्रृंखला बनाई। विशाल संरचना में व्यवस्थित सेंट क्रिस्टल एक एक करके चमकने लगे। इन सेंट क्रिस्टल्स से एक अजीब उतार चढ़ाव फैलने लगा, जिससे वहां मौजूद सभी लोग असहज महसूस करने लगे। ये ऊर्जा उतार चढ़ाव एक दूसरे के साथ ओवरलैप हो गए और तीव्रता में वृद्धि हुई जब तक कि वे एक भयानक स्तर तक नहीं पहुंच गए। समृद्ध विश्व ऊर्जा आभा इन ऊर्जा उतार चढ़ाव के साथ प्रतिध्वनित होने लगी और एक पल में पूरे महाद्वीप के वातावरण में एक चौंकाने वाला बदलाव आया। सभी की आंखों के सामने का दृश्य अचानक विकृत हो गया, मानो उनके आसपास की जगह किसी भी समय ढह सकती है।
उपस्थित कृषक पूरी तरह से चौंक गए जब उन्होंने गुई जू की ओर देखा और सोच रहे थे कि वह क्या करने की कोशिश कर रहा था। देवेश विशाल स्पिरिट सरणी के बीच में खड़े दरवाजे जैसी संरचना को एकटक देखता रहा और महसूस किया कि उसके अंदर एक असामान्य आभा एकत्रित हो रही है। आभा अंतरिक्ष के अशांत प्रवाह से संबंधित थी और वास्तव में दरवाजे के आसपास का स्थान कहीं और की तुलना में अधिक विकृत था। देवेश को इसमें कोई संदेह नहीं था कि यदि यह अधिक समय तक चलता रहा, वहाँ का स्थान सचमुच ढह जाएगा। उनकी भविष्यवाणी जल्द ही सच हो गई और विशाल सरणी से ऊर्जा के उतार चढ़ाव सभी स्टारशिप मलबे से बने दरवाजे की ओर एकत्रित हो गए। गुईजू की नज़र इस समय बेहद कट्टर हो गई और वह उत्साह से दरवाजे की ओर देखने लगा। कच्चा। एक टूटने की आवाज़ आई और दरवाजे से घिरा स्थान अचानक दरकने लगा। घने मकड़ी के जाले जैसा पैटर्न तेज़ी से सभी दिशाओं में फैल गया। टूटने की आवाज़ ने सभी का ध्यान आकर्षित किया और जब उन्होंने यह देखने के लिए मुड़कर देखा कि इसका कारण क्या था तो वे सभी अनजाने में कांप उठे। कच्चा। वह स्थान जो अब टूटे हुए दर्पण के समान था, अचानक फट गया। अंतरिक्ष ढह गया था। उसी समय दरवाजे की चौखट के अंदर भयानक ऊर्जा से स्पंदित एक काला छेद दिखाई दिया। अंधेरी खाई में घूरते हुए कोई नहीं बता सकता था कि दूसरी तरफ़ क्या है। एक शून्य गलियारा, देवेश मन ही मन बुदबुदाया। उसे टोंग जुआन क्षेत्र में अनगिनत शून्य गलियारों का सामना करना पड़ा था, लेकिन उसने अब तक कभी भी शून्य गलियारे का निर्माण नहीं देखा था। एक अंतरिक्ष सरणी, स्वॉर्ड यूनियन की यूशी अचानक चिल्ला उठी, उनकी खूबसूरत आँखें बुरी तरह कांपने लगीं। वरिष्ठ, क्या आप समझते हैं कि अंतरिक्ष सारणी का निर्माण कैसे किया जाता है? लुगुई चेन की अभिव्यक्ति में भी भारी बदलाव आया। उनके सामने सेंट क्रिस्टल्स से भरा विशाल स्पिरिट एरे, हालाँकि स्पष्ट रूप से थोड़ा खुरदरा था, निस्संदेह एक स्पेस एरे था, एक प्रसिद्ध स्पेस एरे। गुईजू ने सिर हिलाया, कुछ हद तक, लेकिन मैं इसमें बहुत कुशल नहीं हूँ। यह हज़ारों वर्षों के श्रमसाध्य शोध का परिणाम है। और यह बूढ़ा गुरु अंतरिक्ष के दाव को समझने के लिए थोड़ा अनुपयुक्त लगता है। हालाँकि मैंने इसका अध्ययन करते हुए पूरी सहस्राब्दी बिता दी, फिर भी मैं अंतरिक्ष के रहस्यों को समझने में असमर्थ हूँ। यह वास्तव में व्यक्ति को असहाय महसूस कराता है। अनगिनत सेंट क्रिस्टल से निर्मित स्पिरिट एरे वास्तव में एक स्थानिक एरे था और इसके केंद्र में जो दरवाज़ा स्टारशिप मलबे के टुकड़ों से बनाया गया था, वह वास्तव में स्पेस स्पिरिट क्रिस्टल की एक पतली परत से ढका हुआ था। स्पेस स्पिरिट क्रिस्टल की यह परत शून्य गलियारे को बनाए रखने की कुंजी थी और इसे सौ से अधिक स्पेस रिंग्स से निर्मित किया गया था। यही कारण था कि गुईजू ने पहले सभी से उनकी स्पेस रिंग लूट ली थी। यह उनके निर्माण के लिए उपयोग किए जाने वाले स्पेस स्पिरिट क्रिस्टल को प्राप्त करना था। अब लू गुई चेन और यूशी को समझ आया कि गुईजू ने यहाँ से भागने की योजना कैसे बनाई। वह खुद को दूर भेजने के लिए इस स्थानिक सरणी का उपयोग करना चाहता था। जब उन्होंने इस शून्य गलियारे को देखा तो सभी प्रकार के संदेह, सभी प्रकार के भ्रम, यह सब स्पष्ट हो गया। उपस्थित सभी लोग यह भी देख सकते थे कि इस स्थानिक सरणी द्वारा बनाया गया शून्य गलियारा अविश्वसनीय रूप से अस्थिर था और किसी भी क्षण टूट सकता है। क्या ऐसी चीज़ का वास्तव में उपयोग किया जा सकता है?
और भले ही यह किसी को सफलतापूर्वक ले जा सके, यह जानना असंभव था कि वे कहाँ पहुंचेंगे। यदि यह चीज किसी को शून्य में भेजती है तो स्पष्ट रूप से इस महाद्वीप पर फंसे रहना बेहतर होगा। कम से कम यहाँ आभा समृद्ध थी और सामग्रियां प्रचुर थीं। एक पल के लिए सभी चुप हो गए। गुईजू ने मुस्कुराते हुए कहा, यह आपके लिए मेरी मदद करने का समय है। जैसे ही ये बयान सामने आया तो हर किसी का दिल बैठ गया। ऐसा प्रतीत होता है कि वह चाहता था कि अन्य लोग अंदर जाएं और स्थिति का पता लगाएं। इस बुजुर्ग की मंशा समझकर सभी के चेहरे का रंग उड़ गया। वरिष्ठ, क्या यह सचमुच उचित है? यूशी ने उत्सुकता से पूछा। वह किसी तरह गुईजू से बात करना चाहती थी। हम क्या गलत? गुईजू ने मुड़कर उसे उदासीनता से देखा, जिससे एक ठंडी आभा ने यूशी को एक लबादे की तरह घेर लिया, जिससे वह बोलने में असमर्थ हो गई। तुम्हें लगता है कि इस बूढ़े मालिक ने तुम सबको एक दूसरे को मारने से मना किया था और बिना किसी कारण के तुम सबको इस जगह की सामग्री इकट्ठा करने की इजाजत दी थी? हम यदि आपके पास कोई उपयोग नहीं होता तो इस बूढ़े मालिक ने आप सभी को मार डाला होता और आपकी आत्माओं को मेरे भूत ध्वज को खिला दिया होता, बजाय इसके कि आप यहाँ बेशर्मी से इधर उधर भटकते। गुईजू जोर से चिल्लाया। उसका क्रूर स्वभाव पूरे प्रदर्शन पर था। जो सौम्य स्वभाव उसने एक क्षण पहले दिखाया था वह अचानक रक्तपिपासु हो गया। जो कोई भी दोबारा एक भी आपत्ति उठाने की हिम्मत करेगा, यह बूढ़ा मालिक तुम्हें बेरहमी से पीड़ित करेगा। इस खतरे के सिर पर मंडराने के कारण किसी को भी कुछ भी बकवास बोलने की हिम्मत नहीं हुई। गुईजू की ताकत के साथ भले ही उन सभी ने विरोध करने की कोशिश की, लेकिन इससे कोई फायदा नहीं होगा, इसलिए वे सभी आज्ञाकारी बन गए। गुईजू ने संतुष्टि के साथ सिर हिलाया। उसकी तेज नजरें भीड़ पर घूम रही थीं, जिससे सभी ने अपना सिर नीचे कर लिया। वे सभी उससे नजरें मिलाने से डरते थे, क्योंकि उन्हें डर था कि उन्हें चुना जाएगा। भाड़ में जाओ, मेरी तरफ मत देखो, मेरी तरफ मत देखो। बार बार मंत्रोच्चार करते हुए शेंतु की आंखें भी झुक गईं, जैसे वह बूढ़े व्यक्ति की चकाचौंध की दिशा बदलने के लिए किसी प्रकार का मंत्र पढ़ रहा हो। आप छोटे बच्चे, आगे आओ और इस बूढ़े मालिक की मदद करो। गुईजू ने अचानक इशारा किया। हर किसी ने गुईजू द्वारा बताई गई दिशा की ओर देखा और यह देखने के बाद कि दुर्भाग्यशाली व्यक्ति को चुना गया था, उनकी नसें अचानक शांत हो गईं। उनमें से कई लोग इस व्यक्ति के दुर्भाग्य पर आनंद भी ले रहे थे। मल शेंतु का चेहरा काला पड़ गया और उसने खुद को धोखा देने की कोशिश में खोखली हंसी उड़ाते हुए कहा, क्या सीनियर मेरा जिक्र कर रहे हैं? नहीं, नहीं, मैं नहीं ठीक। इस समय शेंतु को लगा कि उसका दिल मर रहा है और उसने गुप्त रूप से निर्णय लिया कि यदि गुईजू ने वास्तव में उसे इस स्थानिक सरणी का परीक्षण करने के लिए चुना है तो वह सहयोग करने के बजाय मरना पसंद करेगा। तुम्हारे बगल वाला, गुईजू ने देवेश की ओर नजरें घुमाई। मुझे इस बार अचंभित होने की बारी देवेश की थी। उसने खुद की ओर इशारा करते हुए चिल्लाया, मुझे क्यों चुना? यहाँ बहुत सारे लोग हैं, विशेष रूप से मुझे ही क्यों चुना? वह सचमुच उदास था। यहाँ स्वॉर्ड यूनियन और पर्पल स्टार दोनों के लगभग 100 कृषक थे, फिर भी इस गुईजू ने उसे अलग कर दिया था। वह वास्तव में नहीं जानता था कि क्या उसकी किस्मत इतनी खराब थी। गुईजू ने ठंडे स्वर में कहा, आप बहुत कानून का पालन करने वाले नहीं लगते। क्या यही कारण है? देवेश ने भौहें सिकोड़ लीं और जल्दी से कहा, सीनियर, कृपया मुझे छोड़ दीजिए, भविष्य में मैं और अधिक आज्ञाकारी बनूंगा। भविष्य में? कोई भविष्य नहीं है।
गुईजू ने अधीरता से कहा। वरिष्ठ बुद्धिमान है, यूशी ने बहुत व्यंग किया और उसकी प्रशंसा की और देवेश पर तिरछी नज़र डाली, उसके चेहरे पर खुशी भर गई। अभी अभी देवेश ने उसे अपमानित किया था, फिर भी अब उसे ज़बरदस्ती मौत की ओर धकेला जा रहा था। बुराई का प्रतिशोध तेज़ी से आया। यूशी अचानक इस बूढ़े व्यक्ति के प्रति कृतज्ञ महसूस करने से खुद को नहीं रोक सकी क्योंकि वह देवेश को छटपटाते हुए देखने के लिए उत्सुक थी, जिससे उसके मारे गए शिष्यों के लिए बदला लेने के दौरान उसके दिल में नफरत शांत हो गई। देवेश का चेहरा ठंडा हो गया जब उसने यूशी की ओर देखा और अपने दांत पीसते हुए चिल्लाया, सस्ते फूहड़, मैं इसे याद रखूँगा। यूशी ने बस हँसते हुए इस धमकी को नजरअंदाज करते हुए उपहास किया, आज के अतीत को जीने के बाद फिर से यही कहना। सीनियर वास्तव में बुद्धिमान है, मेरा पर्पल स्टार बिना शर्त सीनियर की व्यवस्था का पालन करेगा, लुगुई चेन ने पीछा किया। जब तक यह गुईजू अपने लोगों को नहीं चुनता, लुगुई चेन और यूशी को कोई परवाह नहीं होगी। तुम यहाँ काफ़ी लोकप्रिय हो छोटे लड़के, अब और मना मत करो, गुईजू ने हँसते हुए पहले अपना हाथ बढ़ाया, एक अनूठा सक्शन बल बनाया और देवेश को अपनी ओर खींच लिया। गुईजू के सामने पहुंचकर देवेश विरोध करने का प्रयास भी नहीं कर सका। स्थानिक सरणी द्वारा खोले गए शून्य गलियारे को घूरते हुए देवेश की अभिव्यक्ति रसातल में डूब गई। वह महसूस कर सकता था कि यह शून्य गलियारा उसके द्वारा पहले देखे गए गलियारों से बिल्कुल अलग था। अब तक उसका जिन लोगों से सामना हुआ था, वे सभी अनजाने में प्राचीन काल में महान गुरुओं द्वारा बनाए गए थे जब उन्होंने अंतरिक्ष के खंडों से लड़ाई की और उन्हें नष्ट कर दिया था। हालाँकि, ऐसे शून्य गलियारे अनगिनत साल पहले बने थे और पहले ही स्थिर हो चुके थे। उसके सामने का शून्य गलियारा अब पूरी तरह से अस्तव्यस्त था और इस चौखट से जिस शून्य अशांति को वह महसूस करता था, उससे देवेश को भी भय का अनुभव होने लगा। यदि उसे वास्तव में अंदर फेंक दिया जाता तो वह निश्चित रूप से जीवन या मृत्यु के संकट में पड़ जाता, संभवतः अनंत काल के लिए शून्य में खो जाता। मैं आपकी ताकत पर मुहर नहीं लगाने जा रहा हूँ, क्योंकि अंदर कुछ खतरा हो सकता है। आप अंदर जाएँ और स्थिति की जाँच करें। यदि आप जीवित वापस आ सकते हैं तो यह सबसे अच्छा होगा। यदि आप नहीं कर सकते हैं तो इस पुराने मास्टर को दोष न दें। ठीक है, अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करें। इतना कहकर गुईजू देवेश को शून्य गलियारे में फेंकने के लिए आगे बढ़ा। इंतज़ार देवेश ने जल्दी से खर्राटा लिया। क्या गुईजू ने उसे असंतुष्ट दृष्टि से देखा? वरिष्ठ, आपको केवल मेरे अंदर जाकर स्थिति की जाँच करने की ज़रूरत है, हाँ? वास्तव में। और मैं ऐसा कैसे करूँ यह मुझ पर निर्भर है। यदि ऐसा है तो मुझे आशा है कि वरिष्ठ मुझे अपने तरीकों का उपयोग करने की अनुमति दे सकते हैं। ओह, गुईजू ने अचानक दिलचस्पी दिखाते हुए देवेश की दोबारा जाँच की और उत्सुकता से पूछा, और आप किस विधि का उपयोग करना चाहते हैं? आपको स्पष्ट होना चाहिए, इस बूढ़े गुरु के सामने चालाकी करना बेकार है। देवेश ने शांति से कहा, मेरे मन में ऐसे विचार नहीं थे, उसकी अभिव्यक्ति अभी भी नाखुशी से भरी हुई थी। इसमें कितना समय लगेगा? यह बूढ़ा मास्टर बहुत धैर्यवान नहीं है। ऐसा प्रतीत होता है कि यह सोचकर कि देवेश मरने वाला है, गुईजू आश्चर्यजनक रूप से उसे प्रयास करने देने के लिए सहमत हो गया।
इंतजार करने की कोई जरूरत नहीं है, देवेश ने पालथी मारकर बैठने से पहले कहा और चिल्लाते हुए कहा, बाहर आओ। उनके चिल्लाने के साथ ही आंशिक रूप से दिखाई देने वाली आध्यात्मिक ऊर्जा का एक टुकड़ा अचानक उनके शरीर से निकला। यह ऊर्जा भ्रामक और आकाशीय थी, लगातार आकार बदल रही थी, लेकिन एक पल के बाद यह देवेश की उपस्थिति में संघनित हो गई। एक आत्मा अवतार, इस इकाई के रहस्य को समझकर कोई बुदबुदाया। लू गुई चेन, यूशी और अन्य सभी स्तब्ध रह गए। गुईजू भी अजीब तरह से हंसे। किसी ने नहीं सोचा था कि देवेश जिस तरीके की बात कर रहा है, वह असल में उसके आत्मा अवतार को उसके शरीर से बाहर निकालने के लिए था। वह स्पष्ट रूप से केवल अपने आत्मा अवतार के साथ शून्य गलियारे का पता लगाना चाहता था। लेकिन क्या वह नहीं जानते थे कि किसी की आत्मा का अवतार बेहद नाजुक था और वह लंबे समय तक अपने मेजबान शरीर को नहीं छोड़ सकता था। इसके अलावा इस तरह का अभ्यास बेहद खतरनाक था। अगर यहाँ कोई भी उस पर किसी भी तरह के आक्रामक सोल स्केल का इस्तेमाल करता तो उसके सोल अवतार को निश्चित रूप से भारी नुकसान होता। अपने मेजबान शरीर की सुरक्षा के बिना एक आत्मा अवतार चाहे कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो, कांटों के बिना हेजहोग की तरह नाजुक और कमजोर होगा। ओह! गुईजू का लापरवाह रूप अचानक बदल गया। उसकी दिव्य भावना ने देवेश को ध्यान से देखा क्योंकि उसकी अभिव्यक्ति अजीब हो गई थी। क्योंकि उन्होंने पाया कि देवेश के अंदर अभी भी उनकी आत्मा है, जो उनके शरीर से उनके आत्मा अवतार को हटाने पर दिखाई देने वाली आत्मा से बिल्कुल अलग है। इस सोल अवतार को करीब से देखने पर गुईजू को पता चला कि यह थोड़ा नीरस लग रहा था, जैसे इसकी अपनी कोई चेतना ही न हो। छोटे बच्चे, तुमने किस प्रकार की अजीब तकनीक विकसित की है जो वास्तव में तुम्हें दो आत्मा अवतारों को रखने की अनुमति देती है? गुईजू चिल्लाया। उसके चेहरे पर अविश्वास का भाव दिखाई दे रहा था। यहाँ तक कि गुईजू जैसा किरदार भी देवेश के तरीके से हैरान था। आत्मा विखंडन, देवेश ने फीके स्वर में उत्तर दिया। आत्मा विखंडन तकनीक महान दानव भगवान की दिव्य क्षमताओं में से एक थी। देवेश ने नाइन हेवंस होली लैंड के पवित्र मकबरे में सबसे शुद्ध दानव देवता गोल्डन ब्लड की एक बूंद को अवशोषित किया था और उससे इस दिव्य क्षमता का ज्ञान प्राप्त किया था। तब से वह अपने सोल क्लोन की खेती कर रहा था और एक झटके में दस साल पहले ही बीत चुके थे। यह सोल क्लोन लगभग महान उपलब्धि चरण तक पहुंच गया है और जल्द ही प्रयोग करने योग्य होगा। लेकिन आज गुईजू के लिए इस शून्य गलियारे के अंदर का पता लगाने के लिए उसे इस सोल क्लोन का उपयोग करने के लिए मजबूर होना पड़ा। देवेश इस हद तक व्यथित था कि उसे खांसी के साथ खून आने की इच्छा हो गई थी। दिलचस्प, बहुत दिलचस्प। तुम वास्तव में जानते हो कि दूसरों को कैसे आश्चर्यचकित करना है। गुईजू ने इस सोल क्लोन की बड़ी दिलचस्पी से जांच की। जल्द ही पता चला कि खुद के बारे में सोचने की क्षमता न होने के अलावा यह मूल रूप से देवेश के अपने सोल अवतार के समान था। सख्ती से कहें तो यह मूल रूप से एक कठपुतली थी जिसमें खुद को समाहित करने के लिए कोई भौतिक आवरण नहीं था। हालांकि कुछ देर तक इसे देखने के बाद गुईजू ने अपने होंठ सिकोड़ लिए। इस चीज को अपनी शक्ति प्रदर्शित करने के लिए एक उपयुक्त शरीर की आवश्यकता है, अन्यथा इसका कोई विशेष उपयोग नहीं है।
उन्होंने इस सोल क्लोन की कमियों को एक नज़र में समझ लिया था। लेकिन अभी के लिए यह काफ़ी उपयोगी है, गुईजू ने अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा का एक टुकड़ा जारी करने से पहले कहा। देवेश के सोल क्लोन को कसकर लपेटा, फिर इसे बिना किसी औपचारिकता के शून्य गलियारे में फेंक दिया। अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा की शक्ति के माध्यम से वह भी शून्य गलियारे के अंदर की जाँच कर सकता था। सभी की साँसें अचानक रुक गईं और नतीजे आने का इंतज़ार करने लगे। वे जानते थे कि यदि इस बार असफल रहे तो आज जैसी स्थिति दूसरी बार, फिर तीसरी बार सामने आएगी। यह गुईजू तब तक प्रयोग करना जारी रखेगा जब तक उसे इस स्थानिक सरणी के लिए सही कॉन्फ़िगरेशन नहीं मिल जाता। आज देवेश का चयन हो चुका था और वे उसके दुर्भाग्य पर हंस सकते थे, लेकिन कौन जानता है कि अगली बार किसे चुना जाएगा। शायद उनमें से ही कोई होगा जो बदकिस्मत होगा। एक पल में हर किसी का दिल जटिल भावनाओं से भर गया। उनमें से कई ईमानदारी से प्रार्थना करने लगे कि देवेश का सोल क्लोन सुरक्षित और स्वस्थ होकर वापस आ जाए। यहाँ तक कि यूशी, जो देवेश की जल्द मौत का इंतज़ार नहीं कर सकती थी, उसके सुंदर चेहरे पर चिंता की झलक दिखी। धीरे धीरे समय बीतता गया। सेंट क्रिस्टल्स की रोशनी भी मंद पड़ने लगी क्योंकि उनमें मौजूद ऊर्जा जल्दी ही खत्म हो गई। दरवाजे की चौखट के पास देवेश चेहरे पर उतार चढ़ाव के साथ पालथी मारकर बैठा था। गुईजू उसके बगल में खड़ा था, उसकी अभिव्यक्ति भी तेज़ी से बदल रही थी। सेंट क्रिस्टल्स की टिमटिमाती चमक ने उसकी अभिव्यक्ति को रोशन कर दिया, जिससे वह सामान्य से भी अधिक भयानक दिखाई देने लगी। पहाड़ की चोटी पर पर्पल स्टार और स्वॉर्ड यूनियन के सभी किसान उत्सुकता से इंतज़ार कर रहे थे। उनमें से कोई भी बोलने की हिम्मत नहीं कर रहा था, जिससे एक शांत लेकिन तनावपूर्ण माहौल बन गया। उनमें से किसी को नहीं पता था कि यह कितना समय था, लेकिन अचानक उन्होंने देखा कि देवेश का शरीर कांप रहा था और उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया था, जैसे कि उसे अभी अभी कोई भयानक अनुभव हुआ हो। अंतरिक्ष सरणी द्वारा खोला गया शून्य गलियारा भी एक महान जानवर के पंजे की तरह खुलने और बंद होने के कारण हिलने लगा। पलक झपकते ही गहरा काला शून्य गलियारा ढह गया और पहाड़ के चारों ओर का विकृत स्थान सामान्य स्थिति में लौट आया। जैसे ही शून्य गलियारा ध्वस्त हुआ, देवेश का सोल क्लोन और गुईजू की आध्यात्मिक ऊर्जा का तार उड़ गया। गुईजू ने इस विस्प को अपने शरीर में वापस ले लिया, जबकि देवेश ने भी अपना सोल क्लोन वापस ले लिया। अगली सांस में उसकी अभिव्यक्ति डूब गई, सीनियर, मेरा सोल क्लोन टूटने की कगार पर है, इसे दोबारा इस तरह इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। ऐसा लग रहा था कि गुईजू अपने आध्यात्मिक ऊर्जा बुद्धिमान व्यक्ति द्वारा लाई गई जानकारी पर ध्यान दे रहा था और कुछ समय तक उसने देवेश पर कोई ध्यान नहीं दिया। कुछ देर बाद सिर हिलाया, अच्छा, तुमने अच्छा किया, जाओ अपने आप को पुनर्स्थापित करो। वरिष्ठ, अगर दोबारा ऐसा मौका आए तो क्या आप सबसे पहले मेरी तलाश करेंगे? देवेश ने रुखाई से पूछा। गुईजू ने मुस्कुराते हुए कहा, यह मेरे मूड पर निर्भर करता है और आप अब से कैसा व्यवहार करते हैं। देवेश का चेहरा काला पड़ गया और वह बिना कुछ कहे उड़ गया, शेंतु के पास उतर गया और पालथी मारकर बैठ गया। जाओ अपने आप को व्यस्त करो, लेकिन बहुत दूर मत जाओ। जब मुझे दोबारा आपकी मदद की जरूरत होगी तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप तुरंत पहुंचेंगे। गुईजू ने हल्के से कहा। उसे यह कहते हुए सुनकर सभी को राहत की अस्थायी अनुभूति महसूस हुई और वे जल्दी से तितर बितर हो गए, जितनी जल्दी हो सके पहाड़ की चोटी से भाग गए। देवेश और शेंतू भी इस अभिशप्त जगह में एक पल भी रुकना नहीं चाहते थे और बाहर निकल गए।
एक क्षण बाद केवल गुईजू ही पहाड़ के ऊपर रह गया। वह अंतरिक्ष सरणी को घूर रहा था जिसे बनाने के लिए उसने बहुत प्रयास किया था और गहराई से सोच रहा था कि इसे काम करने के लिए इसे कैसे बदला जाए। हालाँकि इस बार वह सफल नहीं हुआ था, लेकिन वह इस तरह के परिणाम के लिए मनोवैज्ञानिक रूप से तैयार था, इसलिए उसने बहुत अधिक निराशा नहीं दिखाई। आखिरकार जब वह यहाँ आया था तो वह अभी अभी सेंट किंग क्षेत्र में ही घुसा था और किसी भी विशेष अनुशासन में पारंगत नहीं था, अंतरिक्ष सिद्धांत तो बिल्कुल भी नहीं। इस स्पेस एरे को विकसित करने में उन्हें एक हज़ार साल लग गए और इसमें भी भाग्य का बहुत योगदान था। यह अफसोस की बात थी कि अंतरिक्ष सिद्धांत के रहस्य कुछ ऐसे थे जिन्हें वह सटीक रूप से समझ नहीं सका। ओरिजिन किंग दायरे में पहुँचने के बाद भी अंतरिक्ष के रहस्य अभी भी उससे दूर थे। इस तरह की चीज़ के लिए कच्चे प्रयास के बजाय योग्यता और अवसर दोनों की आवश्यकता होती है। थोड़ी देर तक विशाल स्पिरिट एरे के बीच में बैठने के बाद उन्होंने सेंट क्रिस्टल्स की पंक्तियों को फिर से व्यवस्थित करना शुरू कर दिया। इसे कभी कभी थोड़ा बदल दिया। पहाड़ की चोटी से एक दर्जन किलोमीटर दूर देवेश अचानक रुक गया। क्या गलत है, हमें दौड़ते रहना चाहिए, शेंतु ने उत्सुकता से उसकी ओर देखा और आग्रह किया। आप कहाँ भागना चाहते हैं? देवेश ने उसे अजीब नज़रों से देखा। मुझे नहीं पता, मैं कितनी भी दूर तक दौड़ सकता हूँ, मैं दौड़ने का इरादा रखता हूँ। शेंतु चिल्लाया, मैं नहीं चाहती कि उसकी नज़र मुझ पर पड़े और फिर मुझे उस दरवाजे में फेंक दिया जाए। मैं अपने जीवन या मृत्यु को भी नियंत्रित करने में असमर्थ हूँ। देवेश ने सिर हिलाया, वह यहाँ का मालिक है, आप जहाँ भी जाएँ, वह आपको तुरंत ढूंढ लेगा। सच है, शेनतू ने इसके बारे में सोचा और सहमति में सिर हिलाया। भाई, एक क्षण पहले मैंने बहुत ईमानदार व्यवहार नहीं किया था, लेकिन वास्तव में मैं इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता था। ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे मैं आपकी मदद कर सकूँ। यह ठीक है, यह मेरी अपनी गलती है कि मैंने कुछ ऐसा किया जिससे उसका ध्यान आकर्षित हुआ। देवेश जानता था कि गुईजू ने उसे पहले क्यों चुना था। यह स्पष्ट रूप से इसलिए था क्योंकि उसने वेई वू को मार डाला था। गुईजू को लगा होगा कि उसने उसके आदेशों के खिलाफ विद्रोह कर दिया है और उसने तय कर लिया है कि देवेश पर्याप्त रूप से आज्ञाकारी नहीं है। इसका शेनतू से कोई लेना देना नहीं था और भले ही शेनतू ने उसकी मदद करने की कोशिश की थी, गुईजू की पूर्ण ताकत के सामने वह कुछ नहीं कर सकता था। उस शून्य गलियारे के अंदर आपके साथ क्या हुआ? शेनतू ने उत्सुकता से पूछा। मुझे नहीं पता, मेरे सोल क्लोन की अपनी चेतना नहीं है। हालाँकि मैंने इसमें अपना दिव्य भाव जोड़ दिया था, फिर भी मैं ज़्यादा कुछ देखने में सक्षम नहीं था। अंतरिक्ष सिद्धांत के बारे में गुईजू की वर्तमान समझ के साथ मैं आपको केवल यह बता सकता हूँ। जो कोई भी उस दरवाजे में प्रवेश करेगा, वह बिना किसी संदेह के मर जाएगा। इस बार मेरा सोल क्लोन केवल इसलिए बच सका क्योंकि उसका कोई भौतिक रूप नहीं था और इस प्रकार वह मूलतः विचार की गति से आगे बढ़ने में सक्षम था। शेंतू का चेहरा पीला पड़ गया, फिर वह इसका अध्ययन क्यों करता रहता है? वह यहाँ दो हज़ार साल से फंसा हुआ है, स्वाभाविक रूप से वह यहाँ से निकलना चाहता है, लेकिन हमारे लिए यह जगह किसी खेती की पवित्र भूमि से कम नहीं है। उसका ओरिजिन किंग दायरे को तोड़ने में सक्षम होना निश्चित रूप से इस खेती के माहौल से संबंधित है। देवेश ने एक लंबी सांस ली और कड़वाहट से मुस्कुराया। इसके बजाय आपको आभारी होना चाहिए कि वह अभी भी उस अंतरिक्ष सरणी का अध्ययन करने का इरादा रखता है। अगर एक दिन वह तय कर ले कि इस जगह से भागने के लिए इसका इस्तेमाल करना असंभव है।
तभी असली आपदा शुरू होगी। भैया, मुझे ऐसे मत डराओ, शेनतू ने वास्तव में भयभीत अभिव्यक्ति दिखाई, उसके मन में ऐसे दृश्य की कल्पना मात्र से ही वह कांप उठा। एक बार गुईजू ने उस अंतरिक्ष सरणी में आशा खो दी और महसूस किया कि यहाँ से भागने का कोई संभव रास्ता नहीं है। उसके स्वभाव और चरित्र के साथ यहाँ हर कोई निश्चित रूप से मौत से भी बदतर भाग्य का अनुभव करेगा। अब आप क्या करने का इरादा रखते हैं? देवेश ने उसकी ओर देखा और पूछा। मुझे नहीं पता, मरने का इंतजार करो, शेंतू का मुंह घूमा, तुम्हारे बारे में क्या? देवेश ने लापरवाही से उत्तर दिया, एकांत खेती में जाने के लिए जगह की तलाश करें। शेंतू स्तब्ध था, कुछ हद तक समझ नहीं पा रहा था कि देवेश अभी भी इतना शांत और निश्चिंत क्यों लग रहा था, बिल्कुल भी चिंतित नहीं था। एक पल के लिए इसके बारे में सोचते हुए शेंतू ने सिर हिलाया, फिर मैं खुद को व्यस्त रखने के लिए कुछ ढूंढूंगा। सारा दिन किनारे पर बैठे रहने से बेहतर है। इस महाद्वीप पर वह केवल देवेश के साथ ही मिल सकता था। स्वॉर्ड यूनियन और पर्पल स्टार दोनों के लोग उन पर कोई ध्यान नहीं देते थे, इसलिए अब जब देवेश एकांत स्थान में प्रवेश करने जा रहा था, शेंतु एकमात्र व्यक्ति को खोने वाला था वह बात कर सकता था, जिससे वह थोड़ा व्याकुल महसूस कर रहा था। वह नहीं जानता था कि क्यों उसकी ताकत स्पष्ट रूप से देवेश की तुलना में बहुत अधिक थी, लेकिन वह वास्तव में यह महसूस करने से खुद को नहीं रोक सका कि वह किसी भी तरह से सभी पहलुओं में उससे कमतर था। देवेश को ऐसा लग रहा था कि वह शांत रहने में सक्षम था, चाहे उसके सामने कुछ भी आए, वह अपनी क्षमता से परे किसी भी स्थिति को चुपचाप देखता रहा, जब तक कि उसे वहां से निकलने और नियंत्रण लेने का कोई रास्ता नहीं मिल गया। शेनतू इसकी प्रशंसा किए बिना नहीं रह सका। कुछ देर के लिए अलग अलग रास्ते पर जाने से पहले उन दोनों ने कुछ और शब्द कहे। शेंतू क्या करने वाला था, देवेश को नहीं पता था। जहां तक उसकी बात है, वह उस गुफा की ओर वापस जा रहा था जहां वह पहले कीमिया का अभ्यास कर रहा था। चाहे कोई भी स्थिति हो, अधिक ताकत जीवित रहने की सबसे अच्छी गारंटी थी। देवेश इस बात को किसी भी अन्य की तुलना में अधिक स्पष्ट रूप से समझता है। लू गुई चेन की सील के कारण वह पिछले दो महीनों में अपनी ताकत में सुधार नहीं कर पाया था, इसलिए अब जब वह इससे मुक्त हो गया था तो वह इस दुर्लभ अवसर को बर्बाद नहीं करना चाहता था। वरिष्ठ, मैं कीमिया का अध्ययन जारी रखने के लिए उस गुफा में जा रहा हूं जहां आपने मुझे पहले पाया था। क्या आपको इससे कोई समस्या है? बस मामले में देवेश ने गुईजू को एक दिव्य भावना संदेश भेजा। थोड़ी देर बाद गुईजू की आवाज उसके कान में पड़ी, जाओ, मुझे अस्थायी रूप से तुम्हारे लिए कोई फायदा नहीं है। बहुत धन्यवाद। देवेश ने अपने स्टार शटल को बुलाने और उड़ान भरने से पहले सिर हिलाया। हालांकि वह अभी बहुत दूर नहीं बह पाया था कि उसने एक कोमल आवाज सुनी जो उसे पुकार रही थी, देवेश। देवेश रुक गया और उसने ध्वनि के स्रोत की ओर देखा, हे जाओ और हे मियाओ को पास से उसकी ओर उड़ते हुए देखा। कुछ देर बाद दोनों बहनें उसके सामने आ गईं। हे जाओ की अभिव्यक्ति थोड़ी जटिल थी, जैसे कि उसे पता ही नहीं था कि क्या कहना है। दूसरी ओर हे मियाओ ने स्पष्ट रूप से पूछा, क्या वरिष्ठ भाई वेई वू को वास्तव में आपने मार डाला था? आप क्या सोचते हैं? देवेश ने सीधा जवाब नहीं दिया। मुझे नहीं लगता कि इसकी संभावना है, उन्होंने मियाओ ने तिरस्कारपूर्वक कहा। वरिष्ठ भाई वेई वू के पास तीसरे क्रम की संत खेती थी। ताकत में अंतर स्पष्ट है।
तुम बहुत कमजोर हो, तुम उसे कैसे मार सकते हो? मैं इतना कमजोर हूं, देवेश ने चौंकते हुए पूछा। हे मियाओ ने उसे गंभीरता से देखा, अपनी दैवीय भावना का उपयोग करते हुए मुस्कुराने से पहले उसे चकमा दिया। तुम किसी भी मामले में मजबूत नहीं हो, मुझे लगता है कि मैं तुम्हें आसानी से हरा सकता हूं। हाँ? देवेश ने बहस करने का कोई इरादा न रखते हुए धीरे से सिर हिलाया, थोड़ा रुककर पूछा, क्या तुम्हें मुझसे कुछ पूछना है? हे जाओ धीरे से फुसफुसाए, जाहिर तौर पर हम यहाँ यह कहने आए हैं कि हमें खेद है। उसने अपने लाल होंठ काटे और माफी मांगी, आपने अराजक खाई में हमारी मदद की, हमारी जान बचाई, स्पष्ट रूप से हमें आपको धन्यवाद देना चाहिए, लेकिन मास्टर ने कहा, वह। देवेश ने बात को दिल पर न लेते हुए मुस्कुराते हुए कहा, इसका आपसे कोई लेना देना नहीं है। किसी भी मामले में हमें बहुत खेद है। इसके अलावा वरिष्ठ भाई वेई वू की मृत्यु के कारण मास्टर बहुत परेशान है और उसने हमें तुम्हें मारने का अवसर खोजने के लिए कहा। देवेश, अगर हम बहनें आपके भविष्य के लिए लड़े तो कृपया हमें दोष न दें, हमारा यह इरादा नहीं है। देवेश ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे पता है, लेकिन अगर आप वास्तव में ऐसा करते हैं तो आप मेरे द्वारा मारे जाने के लिए मनोवैज्ञानिक रूप से तैयार रहेंगे। मैं वहां खड़ा नहीं रहूंगा और जवाबी लड़ाई नहीं करूंगा। हम तुम सच में बहुत घमंडी हो, हे मियाओ ने कहा। अगर हम बहनें सच में तुम्हें मारने की कोशिश करें तो क्या तुम कोई प्रतिरोध कर सकती हो? इसे आजमाएं और पता लगाएं। हे मियाओ, असभ्य मत बनो, हे जाओ ने धीरे से डांटा। मुझे पता है, हे मियाओ ने अपनी जीभ बाहर निकाली। क्या कुछ और है? देवेश ने सिर झुकाकर पूछा। नहीं, हम तो बस तुम्हें यही बताने आए हैं। फिर बाद में मिलते हैं, देवेश ने कहा और अपने स्टार शटल पर चढ़ने के लिए आगे बढ़ा। जब वह अचानक रुक गया और भौहें चढ़ाते हुए बोला, मुझे तुमसे कुछ पूछना है। अगर तुम दोनों अराजक खाई में मर गए तो इससे किस तरह का फायदा होगा वेई वू? आपका क्या मतलब है? हे जाओ ने उसे संदेह से देखा। देवेश हंसे, बस पूछ रहा हूं। उन्होंने जाओ को परेशान किया और मामले पर गंभीरता से विचार किया। मास्टर एक तलवार संघ कृषक हैं और उनके कई शिष्य नहीं हैं, केवल हम बहनें और वरिष्ठ भाई वेई वो ही कुछ वादा दिखाते हैं। यदि हम मर जाते तो मास्टर निश्चित रूप से उसे विकसित करने पर ध्यान केंद्रित करते। आप अराजक रसातल में कैसे खो गए? देवेश ने फिर पूछा। वरिष्ठ भाई वेई वू ने हमें एक संदेश भेजा जिसमें हमें अराजक रसातल के बाहर प्रतीक्षा करने के लिए कहा गया। हालांकि हमने कभी भी पर्पल स्टार से उस समूह में आने की उम्मीद नहीं की थी। हम बहनें संख्या में कम थीं और हमें मजबूर किया गया। मजबूर किया गया। हे जाओ यहीं तक बोला और फिर रुक गया। उसकी अभिव्यक्ति नाटकीय रूप से बदल रही थी, कुछ सुलझने जैसा लग रहा था। उसका कोमल शरीर अनजाने में कांप रहा था क्योंकि उसने देवेश की ओर आश्चर्य की दृष्टि से देखा। क्या हम फिर मिलेंगे? देवेश ने और कुछ नहीं कहा। उसका शरीर तेजी से नीली रोशनी में लिपटा हुआ था जो दूर तक फैल गया। चिंतित हे जाओ को पीछे छोड़ते हुए उसका सुंदर चेहरा एक भ्रूभंग में विकृत हो गया, जबकि हे मियाओ शून्यता से घूर रहा था। थोड़ी देर बाद हे मियाओ ने धीरे से फुसफुसाया, वह वास्तव में एक अजीब व्यक्ति है जो अचानक ऐसी बेतुकी बातें कर रहा है। मुझे लगता है कि वह वास्तव में हमारे विचार से अधिक चतुर है। हे जाओ की खूबसूरत आंखों में एक शानदार रोशनी चमक उठी। इसके अलावा आप उसे बहुत कम आंक रहे हैं।
उसके वरिष्ठ भाई वेई वू को मारने में सक्षम होने का मतलब है कि वह निश्चित रूप से उतना सरल नहीं है जितना वह दिखता था। शायद वह हमें अपनी नज़रों में जगह भी नहीं देता। क्या? क्या बड़ी बहन उसे ज़्यादा नहीं आंक रही है? वह मियाओ चिल्लाया। क्या आपको अभी भी याद है, जब हम पहली बार अराजक खाई में उससे मिले थे तो उसने भागने या छिपने की कोशिश भी नहीं की थी। वह नहीं जानता था कि हम कौन थे या क्या हमारे मन में उसके प्रति कोई दुर्भावनापूर्ण इरादे थे, फिर भी वह हमारा सामना करने के लिए उसी स्थान पर प्रतीक्षा कर रहा था। दूसरे शब्दों में उसे लगा कि भले ही हम अपनी ताकत के बावजूद उससे दुश्मनी सह लें, फिर भी हम उसे नुकसान नहीं पहुँचा पाएँगे। उन्होंने जाओ ने गंभीरतापूर्वक घोषणा की। परिचित गुफा के अंदर विश्व ऊर्जा एक शुद्ध तरल में संघनित हो गई जो ऊपर के स्टैलेक्टाइट्स से टपककर ज़मीन पर बिखर गई। पूरी गुफा हल्के कोहरे से ढकी हुई थी। विश्व ऊर्जा आभा इतनी घनी थी कि वह लगभग अटूट थी। देवेश पालथी मारकर बैठा था। उसके करोड़ों छिद्र पूरी तरह से खुले हुए थे। पागलों की तरह इस समृद्ध आभा को निगल रहा था। उसकी ताकत इतनी तेज़ी से बढ़ रही थी कि लगभग नग्न आँखों से दिखाई दे रही थी। तारों वाले आकाश की यात्रा पर निकलने से पहले देवेश अभी अभी सेंट दायरे में पहुँचा था। कई दिनों तक स्टार फ़ील्ड में भटकते हुए वह शांति से रहने और खेती करने के लिए जगह ढूँढने में असफल रहा था। फिर उसे पर्पल स्टार कृषकों द्वारा पकड़ लिया गया और अपने स्टारशिप पर ले जाया गया, जिससे एक बार फिर उसे खेती करने का समय नहीं मिला। इससे पहले कि वह भाग पाता, वह और पर्पल स्टार के सभी किसान इस तैरते महाद्वीप में फंस गए थे, जहाँ उसकी खेती को दो महीने के लिए सील कर दिया गया था। अब जब उसे अंततः अपनी आज़ादी मिल गई तो देवेश ने इस स्थिति का पूरा फ़ायदा उठाने का इरादा किया। केवल मज़बूत बनकर ही वह अधिक संभावनाएँ खोल सकता है। विषम परिस्थितियों में भी देवेश ने कभी हार मानने के बारे में नहीं सोचा। देवेश ने इस गुफा के इलाके को थोड़ा बदल दिया था ताकि समृद्ध विश्व ऊर्जा आभा उसकी ओर अधिक तेज़ी से प्रवाहित हो सके, जिससे उसे अवशोषित करने और उपयोग करने की उसकी क्षमता अधिकतम हो सके। इस प्रकार उनकी खेती लगातार बढ़ने लगी। जब देवेश ने देखा कि उनकी खेती की प्रगति की गति धीमी हो रही है तो वे एक ब्रेक लेते थे और अपने मूड को ठीक करने के लिए कई गोलियाँ बनाते थे या बाहर जाते थे और कीमती जड़ी बूटियों के लिए पहाड़ों के जंगलों की खोज करते हुए इस महाद्वीप की सुंदरता का पता लगाते थे। शेंतु ने जो कहा वह बिल्कुल सही था। इस जगह की भौतिक संपदा बहुत अधिक समृद्ध थी। देवेश जहाँ भी जाता था उसे लगभग हर जगह स्पिरिट घास और स्पिरिट औषधियाँ मिलती थीं, जिनमें से प्रत्येक पूरी तरह से परिपक्व होती थी और शक्तिशाली चिकित्सा प्रभावकारिता से युक्त होती थी। यहाँ आने वाले किसी भी कीमियागर का अति उत्साह के कारण हृदय रुक जाएगा। देवेश द्वारा परिष्कृत की गई गोलियों का उपयोग उसकी खेती को बढ़ाने के लिए भी किया जाता था। प्रत्येक सेंट पिल जो उसके पेट में प्रवेश करती थी, उसकी दर बढ़ती थी, जिससे वह अपनी ताकत को चरम सीमा तक बढ़ा सकता था। हालाँकि देवेश के लिए खेती अब सिर्फ़ शक्ति जुटाने का मामला नहीं रह गया था। देवेश के वर्तमान दायरे में प्रत्येक अतिरिक्त सफलता के लिए शक्ति संचय के साथ साथ एक निश्चित मात्रा में समझ और ज्ञान की आवश्यकता होती है।
शक्ति में उसके शारीरिक शरीर और आत्मा की शक्ति दोनों शामिल थे, जबकि मार्शल दाओ और स्वर्गीय मार्ग के बारे में समझ और ज्ञान भी आवश्यक था। यदि इनमें से किसी भी कारक की कमी थी तो यह देवेश की खुद को बेहतर बनाने की क्षमता में बाधा उत्पन्न करेगा। लेकिन देवेश के लिए उनकी ठोस नींव की बदौलत ये चीजें कोई बड़ी समस्या नहीं थीं और उनकी खेती में किसी भी तरह की रुकावट का सामना नहीं करना पड़ा। दिन ब दिन इस अद्भुत वातावरण में देवेश की ताकत तेजी से बढ़ती गई और उसे हल्का सा भी महसूस होने लगा कि वह दूसरे क्रम के संत क्षेत्र के करीब पहुंच रहा है। उन्होंने अनुमान लगाया कि जब से वह और शेंतु अलग हुए हैं, लगभग एक साल बीत चुका है। देवेश काफी समय से दूसरे लोगों से नहीं मिले थे और न ही किसी से बातचीत की थी, लेकिन उन्हें अब भी पता था कि महाद्वीप के माहौल में कुछ बदलाव आया है। पर्पल स्टार और स्वॉर्ड यूनियन के कृषक एक एक करके गायब होते दिख रहे थे। उनके जीवन की आभा समय समय पर महाद्वीप से गायब होती जा रही थी। उनका भाग्य देवेश के लिए स्वाभाविक रूप से स्पष्ट था। जाहिर है, उन्हें गुईजू के स्पेस एरे में फेंक दिया गया था और वे कभी वापस नहीं लौटे। सबसे पहले देवेश अपनी दिव्य इंद्रिय के माध्यम से आसपास के कुछ कृषकों की गतिविधि को समझने में सक्षम था, लेकिन पिछले छह महीनों से कोई भी वास्तव में उसकी संवेदी सीमा में प्रवेश नहीं कर पाया था। ऐसा लग रहा था मानो पूरे महाद्वीप में वह अकेला बचा हो। एक निश्चित दिन देवेश ध्यान में था जब अचानक उसका चेहरा बदल गया, उसकी आंखें खुल गईं और वह एक निश्चित दिशा में देखने लगा। उस दिशा से एक उदास आभा एक विशाल ज्वार की लहर की तरह फैल गई जो महाद्वीप के अधिकांश भाग पर छा गई। यहाँ तक कि दस हजार किलोमीटर दूर से भी देवेश इस भयावह आभा को स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था, जिससे वह अनजाने में कांपने लगा और उसे इसके क्षरण का विरोध करने के लिए अपने सच्चे यांग युआन क्यूई को प्रसारित करने के लिए मजबूर होना पड़ा। उसी समय देवेश को अच्छी तरह पता था कि जिस गुफा में वह रह रहा था उसके बाहर के पौधे तेजी से सूख रहे थे और उन पर समृद्ध डेथ क्यूई का दाग लग रहा था, जैसे कि दुनिया ही मर रही हो। गुईजू की दहाड़ अचानक स्वर्ग में गूंज उठी, क्यों? यह सफल क्यों नहीं है? इस बूढ़े गुरु ने एक हजार वर्षों तक कड़ी मेहनत से काम किया, फिर भी मैं इस अभिशप्त स्थान को क्यों नहीं छोड़ सकता? उसकी आवाज उन्मादपूर्ण थी और उसका कच्चा गुस्सा वस्तुतः उसके चारों ओर के सभी लोगों को प्रभावित कर रहा था। देवेश को अचानक एहसास हुआ कि गुईजू ने पिछले वर्ष के दौरान अपने स्पेस एरे पर बहुत कम या कोई प्रगति नहीं की है और अब वह हताश हो रहा था। देवेश ने अपनी सांसें रोक लीं और निश्चल पड़ा रहा। छोटे बच्चे, अब इस बूढ़े मालिक के पास आओ, गुईजू की आवाज अचानक देवेश के कान में पड़ी। देवेश की अभिव्यक्ति अविश्वसनीय रूप से कड़वी हो गई और उसे नहीं पता था कि यह आशीर्वाद था या अभिशाप, लेकिन अगर यह अभिशाप था तो इसे टाला नहीं जा सकता था, इसलिए वह खड़ा हुआ और अपनी गुफा से बाहर चला गया, अपने स्टार शटल को बुलाया और फिर आगे बढ़ गया, वह पर्वत जहां गुईजू रहता था। एक घंटे के बाद वह पहाड़ के आधे रास्ते पर पहुंचा और नीचे छलांग लगा दी। इधर उधर नजरें घुमाते हुए देवेश ने जोर से आह भरी और पाया कि उसके साथ यहाँ आए लगभग एक सौ कृषकों में से केवल दस ही बचे थे, बाकी कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे। हालांकि देवेश वास्तव में इन दस में से आधे से अधिक को जानता था। स्वॉर्ड यूनियन की खूबसूरत महिला युशी और हे जाओ हे मियाओ बहनें, पर्पल स्टार के लोगुई चेन और बिया।
शेंतु भी उपस्थित थे। जिस लियू शान से उसका पहले एक बार सामना हुआ था, वह गायब हो गया था। उसका अंत स्पष्ट रूप से काफी दयनीय था। जब देवेश प्रकट हुआ तो सभी ने उसकी ओर उदास दृष्टि से देखा। सभी के चारों ओर एक नीरस वातावरण था। ऐसा लग रहा था कि उनमें से किसी में भी कोई आत्मा नहीं बची है। दुर्भाग्यशाली लोगों का यह पुनर्मिलन पिछली बार से बिल्कुल अलग था। हालांकि पिछली बार हर कोई चिंतित और व्यग्र था, कम से कम उन्हें कुछ उम्मीद थी कि वे एक दिन इस जगह को छोड़ देंगे और गुइजू के निरंकुश नियंत्रण से बच जाएंगे, लेकिन अब उनमें से किसी को भी ऐसी आशा नहीं थी। उनकी आंखें धुंधली हो गई थीं, बिना एक भी प्रकाश का निशान। वे फांसी की प्रतीक्षा कर रहे कैदियों के एक समूह की तरह थे। शेंतु देवेश की ओर मुड़ा और हल्के से सिर हिलाया, नमस्ते भी नहीं कहा। जाहिर तौर पर वह कुछ भी कहने के मूड में नहीं था। ऐसा लगता है कि तुम्हारे दिन काफी सुखद रहे हैं, छोटे बच्चे। गुइजू स्पेस एरे के बीच में खड़ा हो गया और देवेश को उपहास के साथ घूरने लगा। वरिष्ठ, मैं इस दौरान बहुत ईमानदार रहा हूं। मैं एकांत में रहा हूं, कभी किसी तरह की परेशानी नहीं पैदा की। देवेश का मुंह घूम गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि यह बूढ़ा राक्षस उसे अचानक क्यों घूर रहा है। यह बूढ़ा गुरु जानता है, आपके सभी ठिकाने इस पुराने स्वामी की धारणा से बच नहीं सकते। यह बूढ़ा मास्टर स्वाभाविक रूप से जानता है कि आप बहुत ईमानदार हैं, गुइजू ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन ठीक इसी वजह से यह बूढ़ा मास्टर बहुत दुखी है। ऐसा क्यों लगता है कि आपको इस बात की भी चिंता नहीं है कि आप इस अभिशप्त जगह को छोड़ सकते हैं या नहीं? देवेश को अचानक समझ आया कि समस्या क्या है। ऐसा इसलिए था क्योंकि वह बहुत शांत और आज्ञाकारी था, इसलिए उसे निशाना बनाया जा रहा था। बाकी सभी लोग चिंता में दिन गुजार रहे थे, फिर भी देवेश को ऐसा लग रहा था जैसे उसे कोई चिंता ही नहीं है। जाहिर तौर पर उसके साथ कुछ अलग था। जूनियर स्वाभाविक रूप से इस मुद्दे को लेकर चिंतित है, लेकिन इस मामले को सीनियर पर छोड़ने के अलावा मुझे और क्या करना चाहिए? जूनियर की ताकत कम है और उसका ज्ञान उथला है। मैं वास्तव में यहां से भागने का कोई अच्छा तरीका नहीं सोच सकता। बहुत हो गई चापलूसी, गुइजू ने गुस्से से कहा। आमतौर पर यदि आप कुछ अच्छे शब्द कहते हैं तो यह बूढ़ा मास्टर प्रसन्न हो सकता है, लेकिन अब हे, यह बूढ़ा मास्टर कम परवाह नहीं कर सकता। देवेश ने तुरंत अपना मुंह बंद कर लिया। यूशी, लू गुई चेन और अन्य सभी के चेहरे पर घबराहट के भाव थे और उन्होंने देवेश और गुईजू के बीच की बातचीत को घबराहट के साथ सुना। गुप्त रूप से प्रार्थना की कि देवेश ने गुईजू को और अधिक क्रोधित करने के लिए कुछ नहीं किया। गुईजू की आकृति लड़खड़ा रही थी, मानो उसमें ताकत की कमी हो। उसकी जोड़ी आंखें अपनी जेबों में पीछे की ओर झुक गईं और अंधेरे से भर गईं। उसके चेहरे पर एक अजीब भाव था, जैसे वह खुद से बात कर रहा हो, लेकिन साथ ही सभी से बात कर रहा हो। जब यह बूढ़ा मास्टर जवान था तो उसे कुछ आकस्मिक मुठभेड़ें हुई और वह एक बुरी ताकत विकसित करने में कामयाब रहा, जिससे मुझे धीरे धीरे लेकिन लगातार मदद मिली। सेंट किंग क्षेत्र की ओर बढ़े। उस समय यह बूढ़ा मास्टर केवल एक सौ वर्ष का था, एक मजबूत युवा व्यक्ति था जिसने स्वतंत्रता का आनंद लिया और एक दिन का सपना देखा कि उसका नाम स्टार फील्ड में दूर दूर तक फैल जाए। लेकिन वह सब एक रात नष्ट हो गया जब मेरे दुश्मनों ने मेरे घर में घुसकर मेरी पत्नी और परिवार की हत्या कर दी।
हालाँकि यह बूढ़ा आदमी वहाँ नहीं मरा और गंभीर रूप से घायल होने पर अराजक खाई में भाग गया जहाँ मैं अपना रास्ता भूल गया। इसके तुरंत बाद अराजक ऊर्जाओं का विस्फोट हुआ, जिससे एक डोमेन विस्फोट हुआ और इस पुराने मास्टर को इस महाद्वीप में खींच लिया गया। यहाँ सामग्रियाँ प्रचुर मात्रा में थीं और विश्व ऊर्जा आभा कल्पना से परे समृद्ध थी। इस बूढ़े मालिक ने सोचा कि यह स्वर्ग है जो मुझे मज़बूत बनने का मौका दे रहा है, फिर बाहर जाकर अपने दुश्मनों से बदला लूँगा। इस बिंदु पर पहुंचकर उसका चेहरा अचानक उग्र हो गया। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मूल राजा क्षेत्र में पहुँचने के बाद भी यह बूढ़ा स्वामी अभी भी एक कैदी की तरह इस अभिशप्त जगह में कैद होगा। यदि यह बूढ़ा स्वामी कभी भी यहाँ से भाग नहीं सकता, भले ही मेरे पास अथाह शक्ति हो तो इससे क्या लाभ? इस बूढ़े मालिक को अपना बदला लेना चाहिए, मेरी मृत पत्नी और बच्चों की आत्मा को शांति देने के लिए उस आदमी का वध करना चाहिए, वह भीड़ पर गुर्राया। वरिष्ठ 2000 साल बीत गए, आपके दुश्मन तो बहुत पहले ही मर गए होंगे, देवेश ने भौहें चढ़ा ली। फिर मैं उसके बेटों और पोते पोतियों को मार डालूँगा, दुनिया से उसका खून साफ़ कर दूँगा। मैं उस किसी भी व्यक्ति को मार डालूँगा जो कभी उससे संबंधित था। मैं उस पूरे तारे को मार डालूँगा जहाँ से वह आया है, उसे एक मृत तारे में बदल दूँगा। गुईजू एक पागल प्रतिशोधी आत्मा की तरह बेतहाशा चिल्लाया। यह बूढ़े मास्टर का जुनून क्या अब तुम्हें समझ आया? उसने पीछे मुड़कर भीड़ की ओर खतरनाक दृष्टि से देखा। सभी ने सिर हिलाया, किसी ने भी अवज्ञा दिखाने की हिम्मत नहीं की। अच्छा आप समझते हैं, गुईजू चिल्लाने से पहले बुरी तरह मुस्कुराया, फिर आखिरी बार इस बूढ़े मास्टर की मदद करें। आज के बाद यह बूढ़ा मालिक तुम्हें दोबारा नहीं ढूंढेगा। सभी का हृदय बेचैनी से भर गया। बाकी सब क्या सोचते हैं, इसे नजरअंदाज करते हुए गुईजू ने तेज़ी से खुद को स्पेस एरे को समायोजित करने में व्यस्त कर दिया और कहा, आपके आगमन के लिए धन्यवाद, यह पुराना मास्टर कई परीक्षण चलाने में कामयाब रहा। अंतरिक्ष के रहस्य अभी भी इस पुराने गुरु से दूर हैं, इसलिए यह शून्य गलियारा हमेशा अस्थिर रहा है और मैं नहीं बता सकता कि यह किसी को कहाँ भेजेगा। इस बार आप में से प्रत्येक को सफल होने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी, चाहे आप जीवित रहें या मरें, यह आपकी अपनी किस्मत पर निर्भर है। जैसे ही उन्होंने ऐसा कहा, गुईजू ने विशाल सरणी को पुनर्व्यवस्थित करना समाप्त कर दिया और इसे सक्रिय कर दिया। एक शून्य गलियारा एक बार फिर स्पेस स्पिरिट क्रिस्टल की पतली परत से ढके छोटे दरवाजे में खुल गया। देवेश की ओर मुड़कर बूढ़े ने हाथ हिलाया, छोटे बच्चे, पहले तुम। मैं क्यों? देवेश ने गुस्से से पूछा। पिछली बार जब गुईजू ने सभी को एक साथ बुलाया था तो वह चुने जाने वाले पहले व्यक्ति थे और इस बार भी स्थिति बिल्कुल वैसी ही थी। देवेश को वास्तव में नहीं पता था कि उसने गुईजू को इतनी बुरी तरह परेशान कर दिया था कि उसे इस तरह का व्यवहार करना पड़ा। बहुत हो गई बकवास, गुईजू ने सीधे उसकी शिकायतों को नजरअंदाज कर दिया और अपना हड्डीदार हाथ देवेश की ओर बढ़ाया, सीधे उसे खींच लिया। सीनियर, क्या यह उसके साथ थोड़ा अन्याय नहीं है? पिछली बार जब हम इकट्ठे हुए थे तो आपने उसे चुना था, क्या इस बार आपको किसी और को नहीं ढूंढना चाहिए? अचानक एक आवाज़ आई। जैसे ही वह देवेश को शून्य गलियारे में फेंकने की तैयारी कर रहा था, गुई रुका और उसने हे जाओ के सुंदर पीले चेहरे की ओर उदास दृष्टि डाली। देवेश की अभिव्यक्ति भी बदल गई। उसे उम्मीद नहीं थी कि इस आखिरी क्षण में वह वास्तव में उसके लिए बोलने की कोशिश करेगी।
हाँ सीनियर, जानबूझकर भाई यांग को निशाना क्यों बनाया जाए? हे जाओ के शब्दों से उत्साहित होकर शेन तू ने नाक भौं सिकोड़ ली। हे मियाओ की खूबसूरत आँखें भी चमक उठीं जब उसने उत्सुकता से सिर हिलाया और चुपचाप अपनी सहमति व्यक्त की। गुइजू अभी भी देवेश को पकड़े हुए हे जाओ को अजीब तरह से घूर रहा था। वह जाओ स्पष्ट रूप से मृत्यु से डरता था, उसका कोमल शरीर स्पष्ट रूप से कांप रहा था, फिर भी उसने गुइजू से अपनी आँखें हटाने से इनकार कर दिया। हर कोई हैरान था। स्वॉर्ड यूनियन की यूशी ने सदमे में अपना मुँह ढक लिया और तुरंत चिल्लाई, आप क्या कर रहे हैं? बैठ जाओ और इसी क्षण शांत हो जाओ। हालाँकि वह जाओ गतिहीन रहा, बल्कि वह चाहकर भी बैठ नहीं पाती थी। गुइजू के प्रभावशाली तरीके के सामने उसमें एक उंगली हिलाने की भी ताकत नहीं थी, उसके पीले चेहरे से ठंडा पसीना टपक रहा था। अचानक गुइजू आत्मसंतुष्टता से मुस्कुराया, उसकी आँखें देवेश की ओर घूम गईं और पूछा, इस छोटी लड़की के साथ आपका क्या रिश्ता है? मौका परिचितों, क्या तब उसे आपसे पहली नजर में प्यार हो गया था? मुझे ऐसा नहीं लगता। देवेश ने अपना सिर हिलाया और अपनी आँखें हैं जाओ की ओर घुमाई, उसकी अभिव्यक्ति कुछ सूक्ष्म हो गई। तो फिर वह अब आपकी मदद करने की कोशिश क्यों कर रही है? गुइजू और भी अधिक अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुराया। उसने उसने मेरी और मेरी बहन दोनों की जान बचाई। वह जाओ कांप गया और गुइजू के सवाल का जवाब दिया। एन अच्छा अच्छा, तुम अपनी कृतज्ञता और नाराजगी के बारे में बिल्कुल स्पष्ट हो छोटी बच्ची। लेकिन अगर यह बूढ़ा मालिक उसे जाने दे तो क्या तुम उसकी जगह लेने को तैयार होगी? गुइजू ने हे जाओ की ओर देखा और बुरी तरह मुस्कुराया। हे जाओ का चेहरा पीला पड़ गया और उसकी कंपकंपी तेज हो गई। वह तुरंत इस प्रश्न का उत्तर देने में असमर्थ हो गई। देवेश भी उसे घूरे बिना नहीं रह सका और सोच रहा था कि वह क्या जवाब देगी। लू गुई चेन, बिया और बाकी सभी लोग हे जाओ को ध्यान से देखते रहे, जबकि यूशी चुपचाप उसे आवेगपूर्ण कार्य न करने की चेतावनी देने की कोशिश करती रही। अचानक हे जाओ ने एक तेज सांस खींची और उसकी आँखें दृढ़ हो गईं। ऐसा लग रहा था कि वह किसी निर्णय पर पहुँच गई है। अपना उत्तर बोलने के लिए अपने होंठ खोल रही है। कोई जरूरत नहीं है, देवेश ने भौहें सिकोड़कर बीच में कहा, सीनियर, आपको उस पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है, बस लगे रहो। गुइजू ने सिर हिलाने से पहले एक पल के लिए देवेश को घूरकर देखा, लगता है कि तुम में अभी भी कुछ हिम्मत बाकी है जो तुम्हारे लिए किसी महिला को खतरे का सामना नहीं करने देगी। लेकिन चिंता मत करो, इस बार तुम में से कोई भी बच नहीं सकता, तुम सभी को अंदर जाना होगा। जब यह बयान सामने आया तो हर कोई अचानक उदास हो गया। उन्होंने सोचा था कि यह स्थिति पहले जैसी ही थी कि गुइजू किसी को शून्य गलियारे में फेंक देगा और फिर उसके साथ काम करेगा। उन्होंने सोचा था कि देवेश के मरने के बाद वे कम से कम कुछ और समय तक बेइज्जती से जी सकेंगे। उनमें से किसी ने भी यह नहीं सोचा था कि बुरी किस्मत इतनी जल्दी उनके सिर पर गिर पड़ेगी। गुइजू ने स्पष्ट रूप से आज के प्रयास में सब कुछ दांव पर लगाने का फैसला किया था। यह समझने के बाद हर कोई बेहद दुखी लग रहा था। उन्हें लग रहा था कि इस बार वे बच नहीं पाएँगे और जल्द ही वे अपने मृत साथियों के नक्शेकदम पर चलेंगे। इस समय उनके आसपास का सात रंगों वाला आकाश बादलों से ढका हुआ प्रतीत हो रहा था, जिससे वे सभी अविश्वसनीय रूप से उदास महसूस कर रहे थे।
भाई यांग, धीरे चलो। भाई यहाँ जल्द ही तुम्हारे साथ आएगा। कम से कम तुम रास्ते में अकेले नहीं रहोगे। आसन्न और अपरिहार्य मृत्यु का सामना करते हुए शेनतू देवेश के साथ अंतिम बात करना नहीं भूला। देवेश ने धीरे से सिर हिलाया। छोटे बच्चे, अंदर जाओ। गुईजू और अधिक समय बर्बाद नहीं करना चाहता था। उसने देवेश को घूमते हुए शून्य गलियारे में फेंकने से पहले अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा का एक टुकड़ा देवेश के शरीर में जोड़ दिया। जैसे ही उसे पता चला कि उस बुद्धिमानी से उसे वापस प्रेषित की गई जानकारी है, उसने अपना हाथ हे जाओ की ओर उठाया जो अभी भी पास खड़ा था और उसे अपनी ओर खींच लिया और हंसते हुए कहा, चिंता मत करो छोटी लड़की, यह बूढ़ा मास्टर तुम्हें भेजेगा शीघ्र ही अपने उद्धारकर्ता के साथ आने के लिए। मुझे आशा है कि आपकी किस्मत अच्छी है और आप पहले की तरह हर किसी की तरह बेवजह नहीं मरेंगे। बूढ़े राक्षस, एक दिन कोई तुमसे तुम्हारे सारे बुरे कर्मों की कीमत वसूलेगा। उसने जाओ ने अपने दांत पीस डाले और थूक दिया। कम बेकार बकबक गुईजू ने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया और उसके साथ आध्यात्मिक ऊर्जा का एक और टुकड़ा जोड़ दिया। जैसे ही वह हे जाओ को शून्य गलियारे में फेंकने वाला था, गुईजू अचानक कठोर हो गया। उसकी उदास आंखें सिकुड़ गईं, उसके चेहरे पर सदमे का भाव भर गया। ऐसा लग रहा था जैसे उसने कुछ अविश्वसनीय खोज लिया हो। अगले ही पल वह जोर से चिल्लाया, लड़के, तुम्हारे पास वास्तव में ऐसी क्षमता है। ऐसा कहते हुए उसने जोर से हंसी उड़ाते हुए हे जाओ को दूर फेंक दिया और दृष्टि से ओझल हो गया। भले ही वह दूर तक उड़ गया, फिर भी हर कोई उसकी पागल हंसी सुन पा रहा था। पहाड़ के ऊपर हे जाओ का चेहरा राख हो गया था क्योंकि वह वहां निश्चल बैठी थी। गुईजू जिस दिशा में गई थी उसे समझ नहीं पा रही थी कि अभी क्या हुआ। हे मियाओ दौड़कर आई, उसकी आंखों में आंसू भर आए और उसने चिंतित होकर पूछा, बड़ी बहन, क्या आप ठीक हैं? मैं ठीक हूं, हे जाओ ने अपना सिर हिलाया। गुईजू की आध्यात्मिक ऊर्जा की लपेट में लिपटे रहने के अलावा, जिससे उसे थोड़ी ठंड महसूस हुई, वह वास्तव में ठीक थी। गुईजू ने उसके साथ कुछ नहीं किया था। क्या हुआ? वह अजीब बूढ़ा राक्षस अचानक क्यों उड़ गया? यूशी भी दौड़कर आई और पूछा। लू गुई चेन, बिया, शेंतु और अन्य सभी लोग जल्दी से इकट्ठे हो गए। उनमें से प्रत्येक हे जाओ की ओर घूर रहे थे, उम्मीद कर रहे थे कि वह उन्हें कुछ प्रकार का उत्तर दे सकती है। उन सभी ने सोचा कि गुईजू के सबसे करीब खड़े होने के कारण उसे कुछ सुराग नजर आए होंगे। मुझे नहीं पता, हे जाओ ने अपना सिर हिलाया। तुम सच में नहीं जानते? लू गुई चेन ने संदेह से पूछा। मैं सचमुच नहीं जानता। यह बहुत अजीब है, सीनियर अचानक क्यों चले गए? क्या इसका देवेश से कुछ लेना देना हो सकता है? हे मियाओ ने मासूमियत से पूछा। वे शब्द जो बूढ़े फौगी ने उड़ने से पहले चिल्लाए थे, स्पष्ट रूप से उसी का जिक्र कर रहे थे। उसे यह कहते हुए सुनकर सभी को अचानक अभी जो कुछ हुआ था उसके बारे में याद आया और महसूस हुआ कि यह संभव था। मानो देवेश के पास कोई गहन विधि थी जिसने गुईजू का ध्यान आकर्षित किया। हालांकि उस समय तक देवेश को पहले ही शून्य गलियारे में फेंक दिया गया था, तो गुईजू पूरी तरह से अलग दिशा में क्यों उड़ गया? क्या वह बूढ़ा आदमी अंतः पागल हो गया होगा? शेंतु का मुंह हिल गया। वह केवल गुईजू की अजीब हरकतों का कारण बता सका। यह सबसे अच्छा होगा यदि वह हमारे अस्तित्व के बारे में पूरी तरह से भूल जाएं, लू गुई चेन ने आत्मनिंदा करते हुए प्रार्थना की।
तैरते महाद्वीप के ऊपर कहीं अंतरिक्ष में एक दरार अचानक खुल गई और उसके अंदर से देवेश की आकृति प्रकट हुई। कुछ देर इधर उधर देखने पर देवेश के चेहरे पर गहरी उदासी आ गई और वह कोसने से खुद को नहीं रोक सका। उसे पता चला कि वह अभी भी अजीब महाद्वीप में था। हालाँकि इससे पहले कि वह अपनी सांस भी संभाल पाता, देवेश ने महसूस किया कि गुईजू की आभा बिजली की गति से उसकी ओर आ रही है और पलक झपकते ही क्षितिज पर एक काली आकृति दिखाई देने लगी। हालाँकि उसके पहुँचने से पहले ही गुईजू के शरीर से क्रोधित आत्माओं की धाराएँ निकलीं और देवेश की ओर बढ़ी। देवेश का चेहरा बदल गया और उसने तुरंत फिर से जगह तोड़ दी, शून्य के अशांत प्रवाह में वापस गोता लगाने लगा। जब वह दोबारा प्रकट हुआ तो वह पहले से ही कई सौ किलोमीटर दूर था। गुईजू दौड़कर आया, अपनी दिव्य भावना फैलाई, देवेश की वर्तमान स्थिति को सटीक रूप से पहचाना, गहराई से व्यंग्य किया और फिर पीछा करना जारी रखा। छोटे बच्चे, तुम निश्चित रूप से अपने आप को छुपाना जानते हो, लेकिन चाहे तुम कितनी भी भागने की कोशिश करो, तुम इस बूढ़े मालिक की हथेली से बच नहीं सकते। गुईजू ने पीछा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी और देवेश को पकड़ने की गंभीरता से कसम खाई। बदले में देवेश भागता रहा, उसका दिल गहरी कड़वाहट से भर गया। एक साल पहले जब उसे पहली बार गुईजू ने अस्थिर शून्य गलियारे में प्रवेश करने के लिए चुना था, तब से देवेश अंतरिक्ष को फाड़ने की अपनी क्षमता को छिपा रहा था, यहाँ तक कि उस सोल क्लोन को गंभीर रूप से नुकसान पहुँचाने में भी संकोच नहीं कर रहा था जिसे वह दस वर्षों से विकसित कर रहा था। इस पद्धति को उजागर न करें। उसने इसे अपनी अंतिम जीवनरक्षक विधि के रूप में माना था और गुप्त रूप से उम्मीद कर रहा था कि वह अंतरिक्ष को फाड़कर और अराजक रसातल में लौटकर इस अभिशप्त जगह को छोड़ने में सक्षम होगा। इस प्रकार गुईजू के नियंत्रण से बच जाएगा। हालाँकि आज जब अंततः उसे इस कार्ड का उपयोग करने के लिए मजबूर होना पड़ा तो देवेश को पता चला कि उसके विचार बहुत भोले थे। ऐसा लगता है कि क्योंकि गुईजू ने अपना अस्थिर अंतरिक्ष सरणी बनाया था और बार बार बेतरतीब ढंग से इसका परीक्षण किया था, पूरे महाद्वीप के चारों ओर का स्थान अविश्वसनीय रूप से अशांत हो गया था, जिससे आसपास के क्षेत्र में शून्य पहले से कहीं अधिक खतरनाक हो गया था। भले ही देवेश को अंतरिक्ष सिद्धांत में कुछ उपलब्धियाँ हासिल थीं, फिर भी उन्होंने उस अशांत शून्य में बहुत लंबे समय तक रहने की हिम्मत नहीं की। इसका मतलब यह हुआ कि गुईजू की लगातार खोज के कारण वह अपनी सांस भी नहीं ले पा रहा था। यदि ये दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थितियाँ न होती तो वह हमेशा शून्य में छिप सकता था और चुपचाप कार्य शुरू करने से पहले तब तक इंतजार कर सकता था जब तक कि गुईजू को यह न लगे कि वह मर गया है। अब वह बड़ी मुश्किल से गुईजू से भागने के लिए केवल जगह तोड़ना जारी रख सकता था। हर बार जब वह जगह तोड़ता था तो यह देवेश की संत क्यूई और आध्यात्मिक ऊर्जा की भारी मात्रा का उपभोग करता था और इस दिव्य क्षमता को चार या पाँच बार प्रदर्शित करने से वह पहले ही बेदम हो गया था। देवेश के पास सेंट क्यूई की लगभग अंतहीन आपूर्ति थी और भले ही वह इसका पूरा उपयोग कर ले, दिव्य वृक्ष उसे और अधिक प्रदान कर सकता था, लेकिन उसकी आध्यात्मिक ऊर्जा को पूरक करना इतना आसान नहीं था। देवेश धीरे धीरे निराश हो गया, उसे लगने लगा कि आज उसका बचना असंभव है।
जूनियर, दौड़ने की कोशिश करना बंद करो। जब तक आप इस महाद्वीप पर हैं, आप बच नहीं सकते। गुईजू की आवाज़ दूर से आ रही थी, लेकिन फिर भी स्पष्ट रूप से सुनाई दे रही थी जैसे कि वह देवेश के कान के ठीक बगल में बोल रहा हो। देवेश अविचलित रहे और अंतरिक्ष को चीरते रहे और हर बार सैकड़ों किलोमीटर दूर प्रकट होते रहे। गुईजू की आवाज़ लगातार उसके कान में गूंजती रही। छोटे बच्चे, एक टोस्ट को मना मत करो क्योंकि तुम्हें नुकसान उठाने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। यदि तुम भागने का साहस करते हो, जब यह बूढ़ा मालिक अंततः तुम्हें पकड़ लेगा तो तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। धिक्कार है, जब से तुम इस बूढ़े स्वामी का विरोध करने पर अड़े हो तो देखते हैं कि तुम कब तक विरोध करना जारी रख सकते हो। यह बूढ़ा गुरु जानता है कि तुम में अपना उद्देश्य पूरा करने की क्षमता नहीं है। आप जैसे छोटे प्रथम श्रेणी के संत, इतनी बार अंतरिक्ष को तोड़ने के बाद आपके पास कितनी शक्ति बची है। बिना लड़े समर्पण कर दो और यह बूढ़ा गुरु तुम्हारे लिए चीजें कठिन नहीं बनाएगा। अच्छा अच्छा, रुको। यह बूढ़ा मालिक अब आपका पीछा नहीं करेगा। यह बूढ़ा मालिक स्वर्ग की शपथ लेता है कि वह आपके सिर के एक बाल को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। यह बूढ़ा मालिक जो कहता है उसका मतलब यही है। उसका रवैया और शब्द धीरे धीरे बदलने लगे क्योंकि वह देवेश के प्रदर्शन से और अधिक आश्चर्यचकित हो गया। उसे पकड़ने में सक्षम होने का उसका आत्मविश्वास डगमगाने लगा। देवेश की अभिव्यक्ति अंततः बदल गई। वह जगह पर रुक गया और अपने सूखे हुए ज्ञान सागर को फिर से भरने के लिए असंख्य औषधि दूध की एक बूंद पीते हुए अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को पूरक करने के लिए कुछ सेंट पिल्स को जल्दी से निगलने का अवसर लिया। गुईजू अगले ही पल कुछ दर्जन मीटर दूर दिखाई दिया और उदास होकर देवेश की ओर देखने लगा। उसकी अभिव्यक्ति कड़वाहट से भरी थी। बुरी तरह मुस्कुराते हुए उसने कहा, छोटे लड़के, तुम सचमुच इस बूढ़े मास्टर को आश्चर्यचकित कर सकते हो। मैंने नहीं सोचा था कि आपके पास ऐसे साधन हो सकते हैं। और भी बहुत कुछ है जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। देवेश ने जगह फाड़ते हुए अपना आधा शरीर खाली जगह में छुपा लिया और एक पल में अंदर जाने की तैयारी करने लगा। इतने चिंतित मत हो, चलो इस बारे में बात करते हैं। गुईजू ने अपने हाथ उठाए और अपने चेहरे पर अपनी बेहतरीन मुस्कान बिखेरी, इंसानों और जानवरों के लिए समान रूप से हानिरहित दिखने की कोशिश करते हुए कहा, इस बूढ़े गुरु ने आपकी पद्धति को काफी स्पष्ट रूप से देखा है, लेकिन क्या आप सचमुच मानते हैं कि इस बूढ़े गुरु के पास आपको रोकने का कोई साधन नहीं है? मत भूलो, इस बूढ़े गुरु ने भी हजारों लोगों तक अंतरिक्ष सिद्धांत का अध्ययन किया है। जब आपके पास ऐसी क्षमता है तो आपने अभी तक इसका उपयोग क्यों नहीं किया? आप किस बारे में चिंता कर रहे हैं? देवेश ने उदासीनता से कहा। गुईजू ने अपने होठों को सिकोड़ते हुए कहा, अगर यह बूढ़ा मालिक वास्तव में तुम्हें रोकना चाहता है तो वह रोक सकता है, लेकिन तुम बचोगे या नहीं यह बूढ़ा मालिक गारंटी नहीं दे सकता, इसीलिए मैंने तुम्हें इस तरह से आगे बढ़ने की अनुमति दी है। बहुत लंबा। अपने आप से बहुत अधिक मत भर जाओ। तुम्हारे पास कुछ ऐसा है जो तुम्हें मुझसे चाहिए, स्वाभाविक रूप से तुम मेरी जान जोखिम में नहीं डालोगे, देवेश ने तिरस्कारपूर्वक कहा। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो क्या आपको लगता है कि यह बूढ़ा मास्टर इतने लंबे समय तक आपकी बदतमीजी को सहन करता? गुईजू ने ठंडे स्वर में कहा, बहुत हो गई बकवास। इस बूढ़े गुरु को नहीं पता था कि आप अंतरिक्ष सिद्धांत में कुशल थे, लेकिन अब सीखने में देर नहीं हुई है। इस पुराने गुरु के साथ आओ और हम यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता खोजने में सहयोग कर सकते हैं। इसके बारे में क्या ख्याल है?
हम कैसे सहयोग करेंगे? देवेश ने भौहें सिकोड़ ली। यह बूढ़ा गुरु आपकी आज़ादी सुनिश्चित करेगा और आपकी जरूरत की हर चीज आपको मुहैया कराएगा। मैं वादा करता हूं आप संतुष्ट होंगे। दूसरी ओर आप इस जगह को छोड़ने का रास्ता खोजते हैं और जब आपको यह मिल जाता है तो आप जाते समय इस पुराने मास्टर को अपने साथ ले जाते हैं। गुईजू ने मुस्कुराते हुए कहा, इस पुराने मास्टर का स्पेस एरे स्पष्ट रूप से काम नहीं करेगा, लेकिन चूंकि आपने अंतरिक्ष सिद्धांत का अध्ययन किया है, आप कोई अन्य रास्ता खोजने में सक्षम हो सकते हैं। मुझे तुम पर भरोसा नहीं है, देवेश ने निर्णायक रूप से सिर हिलाया। इस तरह एक बूढ़े राक्षस से निपटते समय लापरवाही की अनुमति नहीं दी जा सकती। यह बूढ़ा मास्टर आपका विश्वास कैसे जीत सकता है? शपथ लेना। गुईजू की अभिव्यक्ति अजीब हो गई और उसने क्रूर मुस्कान दिखाते हुए कहा, क्या आप इस बूढ़े मास्टर पर विश्वास करेंगे, भले ही उसने शपथ ली हो? यह बूढ़ा स्वामी किसी भी समय इससे मुकर सकता है। इसे अपनी मृत पत्नी और बच्चों के नाम पर कसम खाओ, तब मैं तुम पर विश्वास करूंगा, देवेश ने गंभीरता से कहा। छोटे बच्चे, एक इंच लेने के बाद एक गज की ओर मत बढ़ो। गुईजू की अभिव्यक्ति अचानक चिड़चिड़ी हो गई। देवेश के शब्द उसके उल्टे पैमाने को छूते हुए प्रतीत हुए, जिससे वह गुस्से में चिल्लाया, मुझे परेशान करने से तुम्हें कोई फायदा नहीं होगा, मुझे परेशान करने से तुम्हें कोई फायदा नहीं होगा। याद रखें, मैं अब आपको मार सकता हूं और आपकी आत्मा की खोज करके अंतरिक्ष सिद्धांत का ज्ञान प्राप्त कर सकता हूं। उसके काम करने की संभावना बहुत अच्छी नहीं है। शायद आप अंतरिक्ष सिद्धांत में मेरी सभी अंतर्दृष्टि प्राप्त करने में सक्षम होंगे, शायद आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, और यदि आप मेरा ज्ञान प्राप्त भी कर लेते हैं तो भी आप इसे समझने में सक्षम नहीं होंगे। इस तरह की चीज किसी भी अन्य चीज की तुलना में योग्यता पर अधिक निर्भर करती है। यही कारण है कि हजारों वर्षों के अध्ययन के बाद भी आप कोई परिणाम नहीं दे पाए। अंतरिक्ष सिद्धांत में आपकी योग्यता बहुत खराब है, देवेश ने बिना किसी हिचकिचाहट के गुईजू को उकसाने से डरे बिना बोला। गुईजू की ओर ध्यान से देखते हुए देवेश ने पूछा, क्या आप जुआ खेलना चाहते हैं? गुईजू की अभिव्यक्ति उदास हो गई क्योंकि उसने देवेश की ओर देखा जैसे वह कसाई और उसे कच्चा खाने के लिए इंतजार नहीं कर सकता था। चाहता था कि वह उसे थप्पड़ मार सके और उसकी यादों को तुरंत खोज सके, लेकिन खुद को झिझकने से रोक नहीं पा रहा था। देवेश के शब्दों ने सिर पर चोट कर दी थी, जिससे गुईजू के लिए संकोच न करना असंभव हो गया। यदि आप अपनी मृत पत्नी और बच्चों की आत्मा की शपथ नहीं लेते हैं तो मैं अभी शून्य में चला जाऊंगा और जीवन भर बाहर नहीं आऊंगा। मैं तुम्हारे साथ काम करने के बजाय वहीं मरना पसंद करूंगा। मेरे मरने के बाद तुम अपने अंतरिक्ष एरे पर अपना सिर पटक सकते हो। मैं तुम्हें शुभकामनाएं देता हूं। इतना कहकर देवेश ने गुईजू को विचार करने का कोई समय नहीं दिया और शून्य में आगे बढ़ गया। इंतजार, गुईजू चिल्लाया। उसका चेहरा कांप रहा था और उसके शरीर से एक उदास आभा निकल रही थी। अचानक वह हंसे और सिर हिलाया, छोटे लड़के, तुम्हारा साहस छोटा नहीं है, यहां तक कि इस बूढ़े मालिक के साथ शर्तों पर चर्चा करने का साहस भी कर रहे हो।
देवेश ने कंधे उचकाए, तुम्हारे साथ बराबरी का सहयोग करना असंभव है, मुझे सावधान रहना होगा। अच्छा तुम जीत गए। यह बूढ़ा मालिक अपनी पत्नी और बच्चों की कसम खाता है, जब तक तुम मेरा साथ दोगे, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊँगा। यदि मैं इस शपथ का उल्लंघन करता हूँ तो स्वर्गीय बिजली मुझ पर गिर सकती है और मैं कुत्ते की तरह मर जाऊँगा। देवेश ने सिर हिलाया। छोटे लड़के, अब तुम क्या चाहते हो? गुईजू चिल्लाया। यह आप नहीं हैं जिसे स्वर्गीय वज्र से मारा जाना चाहिए और कुत्ते की तरह मर जाना चाहिए। इस तरह की शपथ का कोई वास्तविक महत्व नहीं है। आपको कैसे शपथ लेनी चाहिए? क्या आपको मुझे समझाने की जरूरत है? गुईजू ने उसे ठंडी नजरों से देखा। उसकी आंखों में एक कड़कड़ाती ठंडक चमक रही थी और उसके शरीर से हत्या के इरादे स्पष्ट झलक रहे थे। धीरे धीरे अपनी आंखें बंद करते हुए गुईजू ने अब अपने शब्दों के साथ कोई चालाकी नहीं की और ईमानदारी से अपनी मृत पत्नी और बच्चों की आत्माओं पर एक दुष्ट प्रतिज्ञा की। देवेश शून्य से बाहर निकला और धीरे से बोला, क्या शुरू से ही यह कहना आसान नहीं होता? लड़के, मैं अभी तुम्हें मारने, तुम्हारे शरीर को राख में मिलाने और मेरे दिल में नफरत को शांत करने के लिए तुम्हारी आत्मा को बुझाने के अलावा और कुछ नहीं चाहता हूँ। गुईजू ने उसे खतरनाक तरीके से देखा। देवेश ने लापरवाही से मुस्कुराते हुए कहा, मेरा मानना है कि सीनियर वह व्यक्ति है जो अपनी पत्नी और बच्चों को खुद से कहीं अधिक महत्व देता है, अन्यथा आप पूरे 2000 वर्षों के बाद भी उनके लिए प्रतिशोध लेने के लिए पागल नहीं होते। गुईजू की क्रूर और हिंसक आभा तेज धूप में बर्फ की तरह जल्दी से पिघल गई क्योंकि उसकी आंखें पुरानी यादों से भर गईं और अपनी पत्नी और बच्चों के बारे में बड़े प्यार से सोचने लगीं। अतीत को बदला नहीं जा सकता। पहले तुम मेरे साथ वापस आओ, अब से हम यहाँ से निकलने का रास्ता ढूंढने में भागीदार हैं। उसका स्वर अचानक शांत हो गया, मानो देवेश द्वारा कहे गए कुछ शब्दों ने उसका पिछला आक्रोश दूर कर दिया हो। इतना कहते हुए उसने अपनी आस्तीन हिलाते हुए देवेश को अपनी सेंट क्यूई में लपेट लिया और जिस रास्ते से वे आए थे उसे वापस ले गया। पहाड़ की चोटी पर हर कोई किनारे पर चुपचाप इंतजार कर रहा था। हालांकि गुईजू लगभग एक घंटे पहले ही चला गया था, लेकिन उनमें से किसी ने भी जाने की कोशिश करने की हिम्मत नहीं की। यह पूरा महाद्वीप गुईजू का क्षेत्र था, वहां ऐसी कोई जगह नहीं थी जहां वे भाग सकें। हर कोई अपने दिलों में अविश्वसनीय रूप से असहज महसूस कर रहा था और गुप्त रूप से कामना कर रहा था कि गुईजू कभी वापस न आए, जिससे उन्हें बुढ़ापे में शांति से मरने का मौका मिले। हालांकि उनकी बेचैनी के बीच यूशी की अभिव्यक्ति अचानक बदल गई और उसने बुदबुदाया, वह वापस आ रहा है। इतना कहकर उसने अपना सिर एक निश्चित दिशा की ओर घुमा लिया। उसकी निगाहों का अनुसरण करते हुए बाकी सभी ने भी एक काले बादल को देखा जो तेजी से आ रहा था। गुईजू की ठंडी और उदास आभा उसमें से निकल रही थी। उन सबके हृदयों पर एक बार फिर निराशा छा गई। उन्हें हालांकि शेंतु ने अचानक पुकारा जब वह अपने चेहरे पर उलझन भरी दृष्टि के साथ काले बादल की ओर देख रहा था। उसने उस काले बादल के अंदर देवेश की आकृति को अस्पष्ट रूप से देखा था और चौंके बिना नहीं रह सका। अन्य लोगों को भी तुरंत इस अजीब घटना का पता चला और वे आश्चर्यचकित रह गए। देवेश को पहले गुईजू ने शून्य गलियारे में फेंक दिया था, फिर भी अब वह दूर से गुईजू के साथ लौट रहा था। उनमें से कोई भी इस बात का स्पष्टीकरण नहीं पा सका कि वे क्या देख रहे थे। एक क्षण बाद काला बादल जमीन पर गिर गया और गुईजू और देवेश की आकृतियां सबके सामने आ गईं।
यह पुष्टि करने के बाद कि उनकी आँखें उन पर कोई चालाकी नहीं कर रही थीं, हर कोई और भी अधिक भ्रमित हो गया। उनकी सभी आँखें उत्सुकता से देवेश और गुईजू के बीच आगे पीछे घूम रही थीं। हालाँकि जल्द ही वे हैरान हो गए क्योंकि उन्हें पता चला कि गुईजू और देवेश किसी तरह के समझौते पर आ गए हैं। देवेश के प्रति पुराने राक्षस का रवैया बेहतरी के लिए एक महत्वपूर्ण मोड़ ले रहा है। अगर तुम्हें किसी चीज की जरूरत हो तो बस पूछ लो। हालाँकि जितनी जल्दी हो सके एक विधि खोजें, यह बूढ़ा मास्टर इंतजार नहीं करना चाहता है, गुईजू ने बेहोश होकर कहा। भले ही आप इंतजार नहीं करना चाहते, फिर भी आपको इंतजार करना होगा, देवेश ने अपना सिर हिलाया। आपको धन्यवाद। इस महाद्वीप के चारों ओर का स्थान अब अविश्वसनीय रूप से अव्यवस्थित है। अगर ऐसा नहीं होता तो मैं नहीं होता। यदि आप मुझे पकड़ लेते तो मैं शून्य में छुप सकता था और बाहर नहीं आ सकता था। इसका इस बूढ़े मालिक से क्या लेना देना है? गुईजू ने आक्रोश से पूछा। यह स्पेस एरे आपका ही है ना? देवेश ने अपने पीछे इशारा किया। गुईजू अचानक शर्मिंदा दिखी और उसने फिर कुछ नहीं कहा। हालाँकि वह अंतरिक्ष के रहस्यों में पारंगत नहीं था, फिर भी उसने इस विषय का एक हज़ार वर्षों तक अध्ययन किया था और जानता था कि देवेश ने स्थानीय अंतरिक्ष के अव्यवस्थित होने के बारे में जो कहा था, वह निश्चित रूप से एक अस्थिर को खोलने के लिए अपने घटिया सरणी का लगातार उपयोग करने का परिणाम था। शून्य गलियारा। देवेश ने कहा, थोड़ी देर के लिए इस सरणी का उपयोग करना बंद करें और अराजक स्थान स्थिर होने तक प्रतीक्षा करें, फिर मैं एक उचित विधि की खोज शुरू कर सकता हूँ। गुईजू ने एक शब्द भी नहीं कहा, अपनी आस्तीन लहराई और एक पल में शून्य गलियारे को बंद करते हुए स्पेस एरे को बंद कर दिया। इसमें कितना समय लगेगा? गुईजू ने उत्सुकता से पूछा। मुझे नहीं पता, देवेश ने सिर हिलाया। शायद आधा महीना, शायद कुछ महीने, शायद कुछ साल या उससे अधिक, मैं नहीं कह सकता। छोटे बच्चे, क्या तुम समय बिताने के लिए कोई बहाना ढूंढ रहे हो? गुईजू ने उसे संदेह से देखा। मत भूलो, हालाँकि मैंने शपथ ली है, यह केवल तभी लागू होता है जब आप मेरे साथ सहयोग कर रहे हैं। यदि आप कोई चाल चलने की हिम्मत करते हैं तो यह बूढ़ा मालिक बिल्कुल दया नहीं दिखाएगा। समय के लिए रुकने से मुझे क्या लाभ होता है? भले ही मैंने दस साल का समय बर्बाद कर दिया, फिर भी मैं आपका प्रतिद्वंद्वी नहीं बनूँगा। देवेश ने ठहाका लगाया। अच्छा है कि आप जानते हैं। गुईजू ने संतुष्टि के साथ सिर हिलाया। फिलहाल आप यहाँ रहते हैं। वहां एक एकांत गुफा है जिसे इस बूढ़े गुरु ने खोला था और वहां विश्व ऊर्जा आभा का घनत्व पूरे महाद्वीप में सबसे अधिक है। आप वहां कुछ समय के लिए खेती कर सकते हैं, जिससे आप आसानी से इस स्थान पर लौट सकते हैं। अगर तुम्हें किसी और चीज की जरूरत हो तो बस मुझे बता देना। गुईजू ने पतली हवा में गायब होने से पहले कहा। लू गुई चेन या यूशी पर एक भी नजर नहीं डाली। गुईजू के जाने के बाद शेंतु देवेश के पास आया और पूछा, देवेश, क्या हो रहा है? आप और वह सीनियर अब इतने अच्छे क्यों लग रहे हैं? साथ ही आप उस शून्य गलियारे से कैसे बच निकले? उसका सिर कोहरे से भरा हुआ था और उसका चेहरा उसके संदेह को छिपा नहीं पा रहा था। अन्य सभी के साथ भी यही सच था। उनमें से प्रत्येक देवेश की ओर देख रहे थे, उम्मीद कर रहे थे कि वह उन्हें समझाएगा।
देवेश ने लापरवाही से बताया, उसे मेरी मदद की जरूरत है, इसलिए हम दोनों एक समझौते पर पहुंचे। उसे आपकी मदद चाहिए, शेंतु अवाक रह गया। आपके पास ऐसा कौन सा कौशल है जो उनके जैसे मास्टर को आपके साथ काम करने के लिए मजबूर कर सकता है? यूशी ने भौहें चढ़ा दी। जाहिर तौर पर उसे उस पर विश्वास नहीं हो रहा था। देवेश ने थोड़ी देर उसकी ओर देखा, लेकिन समझाने में बहुत आलसी था। छोटा भाई। लू गुई चेन हल्के से खांसे, उनका चेहरा मुस्कुराहट से भरा हुआ था। बोलते समय उन्होंने देवेश को संबोधित करने का तरीका काफी बदल दिया। क्या मैं पूछ सकता हूँ, क्या इसका मतलब यह है कि हम अस्थायी रूप से सुरक्षित हैं? वह वरिष्ठ हमें रास्ता तलाशने के लिए उस शून्य गलियारे में जाने के लिए बाध्य नहीं करेगा। इन देवेश ने सिर हिलाया, आप में से किसी को भी उस शून्य गलियारे में दोबारा प्रवेश करने की आवश्यकता नहीं होगी। वास्तव में हे म्याओ की खूबसूरत आंखें चमक उठीं और वह खुशी से उछल पड़ी, उसे एक अनोखी राहत महसूस हुई। लेकिन आप सुरक्षित हैं या नहीं, मुझे नहीं पता, देवेश धीरे से मुस्कुराया और अर्थपूर्ण ढंग से लुगुई चेन की ओर देखा। लुगुई चेन का चेहरा अचानक बदल गया, यह याद करते हुए कि उसके और इस युवक के बीच कुछ गहरी शिकायतें थीं। जब वे पहली बार यहां पहुंचे थे तो उन्होंने ही देवेश के सेंट क्यूई को सील कर दिया था, जिससे उनकी ताकत खत्म हो गई थी। अब देवेश और गुइजू किसी तरह के समझौते पर पहुंच चुके थे, इसलिए उसकी स्थिति स्पष्ट रूप से पहले से अलग थी। जब तक देवेश को उस बूढ़े राक्षस का आश्रय प्राप्त था, तब तक वह जैसा चाहे वैसा कार्य कर सकता था। यह महसूस करते हुए लू गुई चेन की अभिव्यक्ति व्याकुल हो गई। उसने देवेश के मन में कोई भटका हुआ विचार आने का इंतजार नहीं किया और जल्दी से एक चापलूसी वाली मुस्कान लाते हुए उसकी मुट्ठियां पकड़ते हुए कहा, छोटे भाई, पहले इस लू के पास आंखें थीं, लेकिन वह देखने में विफल रहा और उसने कुछ अपराध किए। मुझे आशा है कि छोटा भाई उदार हो सकता है और इन अविवेक को माफ कर सकता है। बिया का सुंदर चेहरा भी पीला पड़ गया, उसकी पानी भरी आंखों में घबराहट भर गई और उसने एक शर्मिंदगी भरी मुस्कान निकाली। जितनी आकर्षक आवाज में वह बोल सकती थी, छोटे भाई, पहले मैं गलत थी और आपके साथ उचित सम्मान के बिना व्यवहार करती थी, आप इसके लायक हैं। मुझे आशा है कि आप दयालु होंगे और ऐसी चीजों का मोलभाव नहीं करेंगे। अब से मैं आपके निर्देशों को सुनूंगा और आप जो कुछ भी पूछोगे आपके लिए करूंगा। मैं सुनिश्चित करता हूं कि आप मुझसे निराश नहीं होंगे। उनके अंतिम शब्द बहुत अर्थपूर्ण ढंग से कहे गए थे, जब तक कोई पुरुष है, वे ठीक ठीक समझ सकेंगे कि वह क्या सुझाव दे रही है। इस समय पर्पल स्टार के ये दोनों अपने हितों के लिए समझौता करते हुए अविश्वसनीय रूप से विनम्र हो गए। वे समझ गए कि स्थिति की मांग है कि वे तेजी से कार्य करें क्योंकि देवेश अब एक शक्तिहीन युवा नहीं है जिसे वे हे दृष्टि से देख सकें। जब तक गुईजू को वास्तव में उसकी मदद की जरूरत थी, देवेश यह नियंत्रित करने में सक्षम था कि उनमें से कौन जीवित रहेगा या मर जाएगा। पास में शेंतु की आत्मा कांप उठी जब उसने देवेश को बड़ी प्रशंसा से देखा। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि स्थिति इतनी नाटकीय रूप से बदल जाएगी और वह दूसरे के दुर्भाग्य पर आनंद लेते हुए हल्की सी हंसी छोड़ने से खुद को नहीं रोक सका। वह बेसब्री से इंतजार कर रहा था कि देवेश क्या जवाब देगा। योशी की अभिव्यक्ति में भी काफी उतार चढ़ाव आया। वह देवेश की ओर सावधानी से देख रही थी, उसकी खूबसूरत आंखें भय और सतर्कता से भरी हुई थीं।
लू गुई चेन का देवेश के साथ बहुत खराब रिश्ता था, लेकिन उसका रिश्ता ज्यादा बेहतर नहीं था। वेई वू के मारे जाने के बाद उसने देवेश का सामना किया और घोषणा की कि एक दिन वह उसे भुगतान करेगी। देवेश ने भी उसे बेरहमी से जवाब दिया था, उसके बुरे शब्द अभी भी उसके दिमाग में स्पष्ट हैं। यूशी का दिल कड़वाहट से भर गया, न जाने उसे अब क्या करना चाहिए। ये दोनों स्वामी इस समय अविश्वसनीय रूप से उदास थे, ऐसा महसूस हो रहा था मानो वे बाघ की मांद से निकलकर किसी अजगर की मांद में प्रवेश करने के लिए ही निकले हों। वर्तमान देवेश का सामना करने से वे गुईजू का सामना करने से अधिक घबरा गए। कम से कम वे गुईजू के तरीकों और उद्देश्य को समझते थे। दूसरी ओर उन्हें इस बारे में कुछ भी नहीं पता था कि देवेश क्या सोचता है या वह कैसे व्यवहार करेगा। देवेश ने लुगुई चेन और बी या को उदासीनता से देखा, चुपचाप उनके चेहरे पर मुस्कुराहट देख रहा था जो इतनी बदसूरत लग रही थी मानो वे रो रहे हों। अचानक तिरस्कार की गहरी भावना महसूस हुई। नदी तीस वर्ष पूर्व की ओर बहती है, फिर तीस वर्ष पश्चिम की ओर। एक साल पहले जब वे इस अभिशप्त जगह में गिर गए थे तो उन्हें प्रतिरोध करने की क्षमता के बिना लुगुई चेन ने अपने वश में कर लिया था। अब यह पावर हाउस जो आसानी से उसकी जान लेने में सक्षम था, उसे अधीन होकर काम करना पड़ा और खुलेआम उसकी चापलूसी करनी पड़ी। यह सब इसलिए था क्योंकि अब उसे गुईजू का समर्थन प्राप्त था। देवेश लू गुई चेन को मारने के लिए गुईजू का इस्तेमाल करना चाहता था ताकि इतने समय पहले महसूस की गई नफरत को शांत किया जा सके। लेकिन अब उसकी रुचि खत्म हो गई थी, क्योंकि अगर गुईजू ने लू गुई चेन को मार भी दिया तो भी देवेश को इसमें कोई खुशी नहीं मिल पाएगी। थोड़ी देर की चुप्पी के बाद देवेश अचानक बोला, मैंने सुना है कि आपके पर्पल स्टार वालों ने कुछ समय पहले बहुत सारी जड़ी बूटियां एकत्र की थीं। हाँ। लू गुई चेन इस सवाल से थोड़ा चौंके लेकिन तुरंत सिर हिलाया। हमने वास्तव में बहुत सारी जड़ी बूटियां एकत्र की, लेकिन क्योंकि हमारे पास उचित भंडारण कलाकृतियों की कमी थी, हम उन्हें बहुत अच्छी तरह से संरक्षित नहीं कर सके, इसलिए उनकी कुछ औषधीय प्रभावकारिता समाप्त हो गई है। हालांकि गिरावट बहुत बुरी नहीं होनी चाहिए। और इस लू ने सुना है कि छोटा भाई एक कीमियागर है। हाँ, ये जड़ी बूटियां अपना पूरा उपयोग छोटे भाई के हाथों में ही प्रदर्शित कर सकेंगी। छोटे भाई को जल्दी से उन्हें परिष्कृत करके गोलियां बना देनी चाहिए ताकि स्वर्ग द्वारा दिए गए उपहार बर्बाद न हो। देवेश ने मुस्कुराते हुए अपनी संतुष्टि व्यक्त की और फिर पूछा, आपके सेंट क्रिस्टल के बारे में क्या? सब कुछ एक गुप्त स्थान पर संग्रहित किया गया है। इस जगह की विश्व ऊर्जा इतनी शक्तिशाली है कि सेंट क्रिस्टल्स का उपयोग करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर हम छोटे भाई को ये चीजें उपहार में दें तो कैसा रहेगा? हम अब किसी भी स्थिति में उनका उपयोग नहीं कर सकते। अच्छा अच्छा, तुम्हें बोलना आता है। देवेश ने लगातार सिर हिलाया, धीरे से लुगुई चेन के कंधे को थपथपाया। एक खुश नजर डालते हुए उसने शेन तू पर एक नजर डाली, उनके साथ जाओ और उन चीजों को वापस ले जाओ। समझा। जैसे ही उसने अपनी पीठ सीधी की और अपनी छाती को फुलाया, शेन तू का शरीर कांपने लगा। इस मामले में देर नहीं करनी चाहिए, चलो अब चलें।
लू गुई चेन शर्मिंदगी से मुस्कुराया, केवल यही कामना कर रहा था कि वह एक क्षण पहले इस जगह से भाग जाए ताकि देवेश की ओर से किसी और परेशानी से बच सके। ऐसा कहते हुए उन्होंने शेंतू को जल्दी से पीछे हटने के लिए प्रेरित करने से पहले देवेश से माफी मांगने को कहा। लू गुई चेन को इस तरह का व्यवहार करते हुए बेशर्मी से उस लड़के की चापलूसी करते हुए देखकर, जिसका वह कुछ समय पहले तिरस्कार कर रहा था, यूशी अपने आप को अवमानना की दृष्टि दिखाने से नहीं रोक सका। वह कई वर्षों से लू गुई चेन के साथ काम कर रही थी और उसका मानना था कि उसकी ताकत और तरीके उससे बदतर नहीं हैं, इसलिए अब उसे इतना विनम्र और कायरतापूर्ण व्यवहार करते हुए देखकर यूशी को किसी तरह परेशान और निराश महसूस हुआ। उसका मूल रूप से खराब मूड और भी खराब हो गया। जहां तक आपकी बात है, देवेश अचानक उसकी ओर देखने लगा। जब उसने यूशी की भरी हुई छाती, पतली कमर और लंबे पैर पर अपनी नजर डाली तो उसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कान दिखाई दी। उसकी आंखों में एक अश्लील रोशनी चमक रही थी। हालांकि यूशी हे जाओ और हे मियाओ की गुरु थी और उसकी वास्तविक उम्र निश्चित रूप से कम नहीं थी, उसकी साधना गहरी थी, इसलिए वर्षों ने उस पर कोई निशान नहीं छोड़ा था और इसके बजाय उसे एक परिपक्व आकर्षण दिया था। वह एक अविवाहित युवती की तरह लग रही थी, प्यारी और स्वादिष्ट। देवेश इस खूबसूरत महिला की गुप्त रूप से प्रशंसा करने से खुद को रोक नहीं सका। उसने सोचा कि वह अपने दो शिष्यों से अधिक उत्कृष्ट है। उनकी दृष्टि आक्रामक और बेईमान थी, अपने इरादे को छिपाने की कोशिश भी नहीं कर रहे थे। इस तरह से घूरे जाने पर यूशी यह महसूस करने से खुद को नहीं रोक सकी जैसे कि उसके कपड़े फाड़े जा रहे थे और वह इस युवा के सामने नग्न खड़ी थी। उसके दिल में शर्म की गहरी भावना भर रही थी। चिल्लाते हुए उसका कोमल शरीर कांप रहा था। आप क्या चाहते हैं? आप हमारी जड़ी बूटियां और सेंट क्रिस्टल भी ले सकते हैं, लेकिन मुझसे लुगुई चेन की तरह विनम्र होने की उम्मीद न करें। आप में अभी भी कुछ जोश है। अच्छा, देवेश ने व्यंग्य किया। ऐसा मत सोचो कि तुम हे जाओ और हे मियाओ के मास्टर हो, इसलिए मैं तुम पर कोई एहसान करूंगा। मेरे लिए आप में और उन पर्पल स्टार लोगों के बीच कोई अंतर नहीं है। अगर हम सीनियर गुईजू के नियमों के तहत इस महाद्वीप में नहीं फंसे होते तो शायद मैं पहले ही आपकी तरफ से किसी के द्वारा मारा गया होता। तुम्हारे जैसे व्यक्ति के लिए तुम्हारी मृत्यु दया के लायक नहीं है। यूशी ठंडे स्वर में मुस्कुराई। मेरे जैसा व्यक्ति? क्या आप मुझसे परिचित हैं? मेरा मूल्यांकन करने के लिए आपके पास क्या योग्यताएं हैं? मैंने आपके दो शिष्यों की जान बचाई, फिर भी आपने न केवल कोई सराहना नहीं दिखाई, बल्कि आपने मुझ पर संदेह किया और मेरा बचाव किया, हर मोड़ पर मेरे लिए बाधाएं खड़ी की और वह अंगूठी भी वापस छीन ली जो आपने मुझे उपहार में दी थी। मैं उन सभी मामलों को नजरअंदाज कर सकता हूँ, लेकिन जब वेई वू ने मुझे मारने की कोशिश की, फिर भी वह बहुत कमजोर था और इसके बजाय मेरे द्वारा मारा गया, तो क्या आपने बदला लेने के नाम पर मुझे मारने का फैसला करने से पहले सही गलत का निर्धारण करने की जहमत उठाई? आप अपने दोनों शिष्यों से ध्यान से क्यों नहीं पूछते कि मैं किस तरह का व्यक्ति हूं और वेई वो किस तरह का व्यक्ति था? देवेश गुस्से से चिल्लाया। आपका क्या मतलब है? यूशी की भौहें गहरी सिकुड़ गईं जब उसने देवेश को संदेह से देखा। ऐसा लगा जैसे वह कुछ इशारा कर रहा हो।
बी हाँ, देवेश चिल्लाया। क्या छोटे भाई के पास कुछ है जो उसे मुझसे चाहिए? बी हाँ ने मजबूर मुस्कान के साथ पूछा। आप पर्पल स्टार से हैं, बताएँ कि आपको उस समय हे जाओ और हे मियाओ कैसे मिले और आपने उन्हें अराजक रसातल में कैसे मजबूर किया? देवेश ने भी या को आदेश देते हुए यूशी को घूरना जारी रखा। यूशी भी या की ओर देखने से खुद को रोक नहीं सकी और उसके उत्तर का इंतजार कर रही थी। बिया ने इस बिंदु पर कुछ भी छिपाने की हिम्मत नहीं की, जल्दी से कहा, हमें आपके तलवार संघ के अंदर किसी से एक संदेश मिला जिसमें कहा गया था कि जो लोग स्टार सेट कमांड ले जा रहे थे वे अराजक रसातल के किनारे पर इंतजार कर रहे थे। यदि वह संदेश न होता तो हम इस विशाल तारा क्षेत्र में इन दोनों बहनों को नहीं ढूंढ पाते। यूशी का कोमल शरीर कांप उठा, उसकी खूबसूरत आंखों में अविश्वास झलक रहा था। मास्टर, हमारे वहां रुकने का कारण यह था कि हमें वरिष्ठ भाई वेई वू से एक संदेश मिला था जिसमें कहा गया था कि लक्ष्यहीन रूप से इधर उधर न भागें क्योंकि आप जल्द ही हमें ढूंढने आएंगे, उन्होंने जाओ ने यूशी से कहा। मैंने ऐसा निर्देश कभी जारी नहीं किया। यूशी ने अपना सिर हिलाया, उसका चेहरा पीला पड़ गया। वह उन शब्दों को स्वीकार करने में असमर्थ लग रही थी जो उसने अभी सुने थे। वह कौन था जिसने आपको वह संदेश भेजा था? उसने जाओ ने बी हाँ से पूछा। बिया ने धीरे से अपना सिर हिलाया, मुझे नहीं पता, केवल सीनियर लू को ही पता होगा। जब वह वापस आए तो तुम्हें उससे पूछना चाहिए। यूशी चकित होकर बुदबुदाने लगी, असंभव, वे वो ऐसा व्यक्ति नहीं है। वह बचपन से मेरे पास ही बड़ा हुआ है, वह ऐसा काम कैसे कर सकता है? जैसे ही वह खुद से बात कर रही थी, उसने अचानक देवेश की ओर बुरी नजर से देखा और चिल्लाई, यह तुम और यह घटिया वेश्या ही होगे जो वेई वू को बदनाम करने के लिए मिल रहे हो। आप बिल्कुल असुधार्य हैं। देवेश ने उसकी ओर घूरने से पहले अपना सिर थोड़ा हिलाया। क्या तुम्हें अभी भी याद है कि मैंने उस दिन तुमसे क्या कहा था? यूशी के चेहरे का रंग पीला पड़ गया और वह घबरा गई। उसे उस समय के देवेश के शब्द कैसे याद नहीं थे? वे सबसे अधिक आपत्तिजनक शब्द थे जो उसने इस जीवन में उससे कभी कहे थे। जब भी वह उस पल के बारे में सोचती थी तो वह असहज महसूस करने से खुद को नहीं रोक पाती थी। मुझे तुम्हारे जैसे पुराने बैग में कोई दिलचस्पी नहीं है। देवेश ने बुरी तरह से अपने होंठ सिकोड़ लिए और शाप दिया, तुम्हें जीवन भर कुंवारी रहना चाहिए, हमेशा के लिए शादी नहीं करनी चाहिए। जब उसने यह कहा तो हे जाओ और हे मियाओ ने गुस्से से भौहें सिकोड़ लीं और देवेश की ओर देखने लगे, जबकि बिया वास्तव में मुस्कुराया, जिससे समझ का आभास हुआ। तुमने मुझे जो गुस्सा दिलाया है, मैं तुम पर उसका गुस्सा नहीं निकालूंगा। इसके बजाय मैं आपके दो अनमोल शिष्यों को आपके लिए कीमत चुकाने दूंगा। उनका युवा कोमल शरीर मेरी भूख से कहीं अधिक है। आप क्या करना चाहते हैं? यूशी गुस्से में आ गई और उसने तुरंत हे जाओ और हे मियाओ को अपने पीछे बचा लिया और उसने देवेश की ओर सतर्कता से देखा। मैं क्या करना चाहता हूँ, क्या आप पहले से नहीं जानते? देवेश ने गुईजू को एक दिव्य संदेश भेजते हुए जमकर मुस्कुराया। अगले ही पल ऊर्जा का एक काला टुकड़ा अचानक यूशी के बगल में प्रकट हुआ और एक भयानक विलाप जारी करते हुए यूशी के शरीर में फैल गया, जिससे वह अकड़ गई और हिलने डुलने में असमर्थ हो गई। फिर अंधेरे ऊर्जा के दो और तार प्रकट हुए और हे जाओ और हे मियाओ के चारों ओर रस्सियों की तरह लिपट गए। वह मियाओ डर के मारे चिल्लाया।
देवेश ने बाकी सभी की निगाहों को नजरअंदाज कर दिया और आगे बढ़ गया। हे जाओ और हे मियाओ को अपने कंधों पर उठाया और आराम से पहाड़ की गुफा की ओर चलने से पहले एक पल के लिए यूशी के सामने खड़ा हो गया। रे राक्षस! हे जाओ और हे मियाओ को जाने दो, अगर तुमने उन पर उंगली उठाने की हिम्मत की तो मैं कसम खाता हूं कि मैं तुम्हें भुगतान कर दूंगा। जब यूशी ने देवेश को अपने दो शिष्यों को ले जाते हुए देखा तो वह जोर से चिल्लाने लगी। वह बार बार चिल्लाती रही और खुद को छुड़ाने के लिए जमकर संघर्ष करती रही, लेकिन गुइजू के जुल्म का सामना करते हुए वह भागने में पूरी तरह असमर्थ थी। चीख! जोर से चिल्लाओ, तब तक चिल्लाओ जब तक तुम्हारा गला न सूख जाए, कोई परवाह नहीं करेगा। देवेश ने उसकी धमकियों को नजरअंदाज करते हुए व्यंग्य किया। लड़का, तुम यह कैसे कर सकते हो? यूशी चिल्लाई। उसकी आवाज अनिच्छा से भरी थी, उसकी खूबसूरत आंखें अवर्णनीय घृणा से जल रही थीं। उसने सोचा था कि सबसे बुरी हालत में देवेश उसे खींचकर पहाड़ पर ले जाएगा और अपमानित करेगा, लेकिन उसने कभी नहीं सोचा था कि यह शिकायत उसके दो शिष्यों पर निकाली जाएगी। यदि ऐसा होता तो वह अपने शिष्यों के प्रति दोषी महसूस करने के बजाय केवल स्वयं के लिए व्यथित महसूस करती। मुझे उकसाने वालों का यही हश्र होता है, देवेश चिल्लाया, क्योंकि उसकी आकृति अंततः पहाड़ की गुफा में गायब हो गई। जब पर्पल स्टार और स्वॉर्ड यूनियन के बाकी किसान देवेश के गायब होने की दिशा की ओर देख रहे थे तो यूशी चिल्लाने और लगातार कोसने लगे। उन सभी को अपनी रीढ़ में ठंडक महसूस हुई। उनमें से प्रत्येक ने सोचा कि देवेश बहुत क्रूर और निर्दयी था। यहां तक कि बीहा भी कांपने से खुद को नहीं रोक सकी। यह देखने के बाद ही कि देवेश कितना शातिर हो सकता है, उसे एहसास हुआ कि उसने इस युवा को बहुत अधिक हेय दृष्टि से देखा था। वह एक निर्दयी, हृदयहीन राक्षस था। शायद वह करुणा की अवधारणा को भी नहीं समझता था। देवेश की तुलना में वह किसी पुण्यात्मा संत से कम नहीं थी। पहाड़ी के अंदर जहां गुइजू रहता था, उसने कई विशाल पत्थर के कमरे खोले थे। हर एक कमरा कई चीजों से भरा हुआ था, अव्यवस्थित और अस्तव्यस्त था। यह वास्तव में आश्चर्य की बात थी कि गुइजू को यह सारा कबाड़ कहाँ मिला। हालांकि हवा शुष्क थी और पत्थर के कमरे पत्थरों से भरे हुए थे जो हल्की रोशनी बिखेरते थे, जिससे सूरज की रोशनी की अनुपस्थिति में भी रोशनी बनी रहती थी। यह पर्वत शिखर पूरे तैरते महाद्वीप का केंद्र प्रतीत होता था और इसके अंदर सभी दिशाओं में फैले मार्ग थे जो एक प्रकार की विशाल आत्मा श्रृंखला का निर्माण करते थे, जो पहले से ही समृद्ध विश्व ऊर्जा आभा को इसकी ओर केंद्रित करती थी। देवेश ने दस हजार किलोमीटर दूर अपनी गुफा में जो व्यवस्थाएं स्थापित की थीं, वह गुइजू के दृष्टिकोण की तुलना में किसी भोले बच्चे के काम की तरह लगती थीं। पत्थर के कक्षों के बीच से एक छोटा सा झरना बहता था जो क्रिस्टल स्पष्ट तरल से भरा हुआ था, लेकिन यह तरल सिर्फ साधारण पानी नहीं था, यह शुद्ध आत्मा अमृत था जिसमें भारी मात्रा में विश्व ऊर्जा शामिल थी। इसे पीने से किसी की खेती के लिए बड़े पैमाने पर लाभ होगा। देवेश हे जाओ और हे मियाओ को अपने साथ ले गया और पहाड़ी की ओर आगे बढ़ा, अपने आसपास की जांच करने के लिए अपनी दिव्य भावना को जारी किया और जो कुछ उसने पाया उससे वह स्तब्ध हो गया। यहाँ खेती का वातावरण आश्चर्यजनक था। इसमें कोई आश्चर्य नहीं था कि गुइजू ने इस स्थान को अपने निवास के रूप में चुना था। उसने भी नाले की असाधारणता को देखा और आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सका। जैसे जैसे वह आगे बढ़ता गया, उसका अनुसरण करता रहा।
चूँकि देवेश ने उन्हें अपने कंधों पर उठा लिया था, इसलिए हे जाओ ने कोई ध्यान देने योग्य प्रतिक्रिया नहीं दिखाई थी, जबकि दूसरी ओर हे मियाओ डर से कांप रही थी क्योंकि उसने कल्पना की थी कि देवेश जल्द ही उसके साथ किस तरह की शर्मनाक चीजें करेगा। उनके कानों में यूशी की उन्मादी चीखें और श्राप अभी भी गूंज रहे थे, लेकिन चाहे वह कितनी भी चिल्लाती हो, किसी ने उस पर ध्यान नहीं दिया। थोड़े समय के बाद देवेश रुक गया। उसे लापरवाही से एक पत्थर का कमरा मिला। वह अंदर चला गया और उसने हे जाओ और हे मियाओ को नीचे बैठा दिया। वह मियाओ तुरंत एक भयभीत खरगोश की तरह अपनी बड़ी बहन के पीछे कूद गया। उसने अपने कपड़ों को कसकर पकड़ लिया और वह देवेश की ओर डरकर घूर रही थी। उसकी आवाज कांप रही थी और उसने पूछा, तुम क्या कर रहे हो? आप हमारे साथ क्या करने जा रहे हैं? आप क्या सोचते हैं? देवेश बुरी तरह मुस्कुराया। वह मियाओ डर से कांपना बंद नहीं कर सका और अधिक चिंतित हो गया। उसे चिढ़ाना बंद करो, हे जाओ ने देवेश की ओर उदासीनता से देखा। उसकी पतली भौह एक रेखा में सिकुड़ गई। क्या यह तुम्हारे लिए मजेदार है? भले ही आपको मास्टर से शिकायत हो, आपको उन्हें इस तरह प्रताड़ित नहीं करना चाहिए। ऐसा करना यह बहुत क्रूर है। निर्दयी देवेश ने भौहें चढ़ाकर व्यंग्य किया, तुम्हारे गुरु किस तरह के व्यक्ति हैं, उनके शिष्यों के रूप में तुम्हें ही बेहतर पता होना चाहिए। क्या ऐसा हो सकता है कि आप नहीं जानते कि उसमें क्या कमियां हैं? हे जाओ ने भौहें चढ़ा लीं और धीरे से आह भरी, मास्टर कभी कभी अभेद्य रूप से मोटे दिमाग वाले और जिद्दी हो जाते हैं, अपनी गलतियों को स्वीकार करने से इनकार कर देते हैं। पिछली बार की तरह वह जानती थी कि उसे आपसे इतना सावधान नहीं होना चाहिए था और आपके लिए परेशानी पैदा करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए थी और इसके बजाय विनम्र रहना चाहिए था और हमें बचाने के लिए धन्यवाद देना चाहिए था, लेकिन वह खुद को ऐसा करने के लिए तैयार नहीं कर सकी। देवेश ने धीरे से अपना सिर हिलाया, ऐसा इसलिए क्योंकि मेरी ताकत बहुत कम थी और वह मुझे अपनी आंखों में नहीं डालती थी। मास्टर कोई बुरा इंसान नहीं है, वह आपको और कुछ कहने की जरूरत नहीं है। उसने मेरी हत्या करने का इरादा किया है, इसलिए उसे उचित कीमत चुकानी होगी। इस बिंदु से आगे वह कैसे कार्य करेगी, यह तय करेगा कि वह जीवित रहेगी या मर जाएगी। हे जाओ का कोमल शरीर कांप उठा और उसने बेचैनी से देवेश की ओर देखा, क्या आप मास्टर को मारना चाहते हैं? यह उसके रवैये पर निर्भर करेगा। मेरे प्रति ऐसी नग्न शत्रुता रखने वाले किसी भी व्यक्ति को मैं इस दुनिया में रहने की अनुमति नहीं दूंगा। देवेश ने बेरुखी से कहा, अगर वह तुम्हारी मास्टर भी होगी तो भी वह अपवाद नहीं होगी। यदि तुम्हें बदला लेना है तो मैं भी तुम पर कोई दया नहीं दिखाऊंगा। क्या इसीलिए अब आप हमें शर्मिंदा कर रहे हैं? वह जाओ कड़वाहट से मुस्कुराया। इसीलिए मैं तुम्हें यहां लाया हूं। देवेश ने गुईजू को एक दिव्य संदेश भेजते हुए सिर हिलाया। एक क्षण बाद हे जाओ और हे मियाओ को बांधने वाली बुरी ऊर्जा गायब हो गई और उन दोनों ने अपनी आजादी वापस पा ली। अपने आप को विकसित करने के लिए एक जगह की तलाश करें, कुछ समय के लिए बाहर जाने के बारे में न सोचें, आप चाहकर भी ऐसा नहीं कर सकते, देवेश ने मुड़कर जाने से पहले आदेश दिया। देवेश के जाने के बाद हे मियाओ ने अपनी बहन के पीछे से अपना सिर बाहर निकाला और अपने छोटे से हाथ से उसकी छाती को थपथपाते हुए राहत की सांस ली। इससे मैं सचमुच बहुत डर गई थी, मुझे लगा कि वह वास्तव में ऐसा करना चाहता था। हे जाओ ने मुस्कुराते हुए पूछा, आपको क्या लगा कि वह क्या करने जा रहा है?
जैसे ही वह एक बार फिर छुपी, हे मियाओ का चेहरा लाल हो गया। वह ऐसा व्यक्ति नहीं है। उसका हमें यहाँ लाने का उद्देश्य सबसे पहले मास्टर को दंडित करना था और दूसरा हम दोनों को कुछ लाभ पहुंचाना था। हमें कुछ लाभ पहुंचाएँ, वह मियाओ हैरान था। जब वह गुइजू उसे उस शून्य गलियारे में फेंकने वाला था तो क्या हमने उसके लिए बात नहीं की? वह जाओ उज्जवल रूप से मुस्कुराया, अकेले पत्थर के कमरे में रंग का स्पर्श जोड़ते हुए। वह एक ऐसा व्यक्ति है जो कृतज्ञता और शिकायत के बीच स्पष्ट रूप से अंतर करता है। हमें यहाँ लाना निश्चित रूप से हमें खेती करने देना था। वास्तव में मुझे लगता है कि वह वास्तव में काफी डरावना है, हेमियाओ ने अपनी अभिव्यक्ति में लंबे समय तक डर के साथ कहा। एक पल पहले देवेश की उपस्थिति को याद करना उसे कांपने के लिए पर्याप्त था और उसे एक बेहद क्रूर व्यक्ति के रूप में सोचने पर मजबूर कर दिया। मास्टर के बारे में क्या? उसने मियाओ से पूछा। वह अभी भी यूशी की चीखें सुन सकती थी, उसकी कर्कश और दुखी आवाज उसे बहुत चिंतित कर रही थी। वह जाओ अपनी संचार प्रकार की कलाकृति को बाहर निकालने से पहले हल्के से मुस्कुराया, जिससे उसकी छोटी बहन की आंखें समझ में चमकने लगीं। उन्होंने जाओ ने अपनी दिव्य भावना को कलाकृतियों में डाला और अपने गुरु को अपनी बहन की वर्तमान स्थिति के बारे में सूचित करते हुए एक दिव्य भावना संदेश भेजा। दूसरे पत्थर के कमरे में देवेश सूखी जगह ढूंढकर बैठ गया और भविष्य के बारे में सोचने लगा। हालांकि वह और गुइजू आज एक समझौते पर पहुंच गए थे, लेकिन क्या वह अंतरिक्ष को चीरकर इस अजीब महाद्वीप को छोड़ने में सक्षम था? यह अनिश्चित बना हुआ था। जैसे ही गुइजू उसका पीछा कर रहा था, देवेश ने कई बार जगह फाड़ी, लेकिन वह केवल इस तैरते महाद्वीप के अंदर अन्य स्थानों पर शून्य से फिर से उभरने में सक्षम था। उसे कभी भी तारों वाले आकाश के लिए एक स्पष्ट रास्ता नहीं दिखा, जिसके कारण उसे काफी असहाय महसूस करते हैं। यदि यह विधि वास्तव में संभव नहीं होती तो गुइजू उसे जाने नहीं देता और उसकी मृत्यु किसी और की तुलना में कहीं अधिक दुखद होती। सौभाग्य से वह अपने लिए कुछ समय खरीदने में सक्षम था, लेकिन देवेश को अभी भी लगा कि उसे जल्द से जल्द समाधान खोजने की जरूरत है, कम से कम उसे गुइजू को कुछ आशा देने की जरूरत थी। अचानक बाहर से शेनतू की आवाज सुनकर देवेश की अभिव्यक्ति उज्ज्वल हो गई और उसने ऊपर देखा और कहा, सीनियर, क्या मेरा दोस्त अंदर आ सकता है? तुम जिसे चाहो अंदर आने दो। वैसे भी इस जगह पर बहुत सारे पत्थर के कमरे हैं, गुइजू की आवाज गूंज उठी। देवेश ने शेनतू को तुरंत एक दिव्य संवेदना संदेश भेजने से पहले सिर हिलाया। एक क्षण बाद शेनतू ने अपने कंधे पर कई बड़े बैग के साथ गुफा नेटवर्क में कदम रखा और अपने चारों ओर खेती के स्वर्ग को देखकर आश्चर्यचकित हो गया। पत्थर के कमरे में पहुंचकर जहां देवेश था, शेनतू ने धीरे से सामान उसके कंधे पर रख दिया और कहा, यह वह सब कुछ है जो पर्पल स्टार के लोगों ने इस दौरान एकत्र किया था। लू गुई चेन ने कुछ भी छिपाने की कोशिश करने की हिम्मत नहीं की। वहां कई सेंट क्रिस्टल भी हैं। शेनतू के पीछे एक छाया चमकी और खूबसूरत महिला भी या देवेश की ओर मुस्कुराते हुए बाहर निकली। देवेश ने उसे घूर कर देखा, फिर शेनतू को। शेनतू ने अपने कंधे उचकाए, उसने खुद ही मेरा पीछा किया, इससे मदद मिली क्योंकि मैं अकेले इतना सामान नहीं ले जा सकती थी। छोटे भाई, मैं यहाँ इसलिए आई क्योंकि मैं आपसे फिर से माफी मांगना चाहती थी। बी या ने दयनीय रूप धारण कर लिया। उसकी सुंदर आंखें धुंधली हो रही थीं, जैसे कि एक छोटी लड़की जिसने कुछ गलत किया हो। उसने अपने पतले लाल होठों को काटते हुए धीरे से कहा, मुझे आशा है कि छोटा भाई क्षमाशील होगा और हमारे अतीत के मामलों के बारे में चिंता नहीं करेगा। ठीक है।
उसकी आवाज़ नरम और मधुर थी क्योंकि उसकी आँखें पश्चाताप से भरी थीं। उसकी निगाहों की गहराई में अफसोस की एक गहरी रोशनी दिखाई दे रही थी, जिससे यह आभास हो रहा था कि वह वास्तव में अपनी पिछली गलतियों को स्वीकार कर रही थी, जबकि जिसने भी उसे देखा, उसके दिल की धड़कनें बढ़ गई, जिससे वे उसके सभी पापों को माफ़ करने की इच्छा कर रहे थे। शेंतु पास में ही डर से कांपने से खुद को नहीं रोक सका। उसने अपनी बाहों को ऐसे रगड़ा मानो उसे अचानक ठंड लग गई हो, ज़ोर से चिल्लाते हुए बोला, अरे, तुम निश्चित रूप से जानते हो कि लोगों को कैसे डराना है। क्या तुम उस अनुनय विनय के स्वर के स्थान पर सामान्य स्वर में नहीं बोल सकते? बिया ने देवेश की ओर मुस्कुराते हुए चेहरा दिखाने से पहले उस पर बुरी नज़र डाली, मुझे पता है कि मैं घटिया हूँ, लेकिन जब तक छोटा भाई मुझे बाहर नहीं निकालता, मैं कसम खाता हूँ कि मैं तुम्हें निराश नहीं करूँगा। अब से मैं केवल यही करूँगा, तुम्हारी बात सुनो, तुम्हारी हर इच्छा का पालन करो, भले ही तुम चाहो कि मैं दासी या दासी के रूप में तुम्हारी सेवा करूँ, मैं एक भी शिकायत नहीं करूँगी। शेंतु ने चकित होकर कहा, तुम्हें वास्तव में पता है कि तुम सस्ते हो। बीहा का मुँह घूम गया। काश वह इसी पल शेंतु को उसके गूँगे चेहरे पर मुक्का मार सके, लेकिन उसने देवेश के सामने गुस्सा होने की हिम्मत नहीं की, खुद को अपने चेहरे पर उस सुंदर, लेकिन बदसूरत मुस्कान को बनाए रखने के लिए मजबूर किया। नौकरानी या गुलाम रुचि के भाव लिए देवेश के होंठ ऊपर की ओर मुड़ गए। बीहा ने दृढ़ता से सिर हिलाया, मैं पूरी तरह से ईमानदार हूँ। आप क्या चाहते हैं? देवेश ने उसे घूरकर देखा और सीधे पूछ लिया। जीने के लिए बीया ने निर्णायक रूप से उत्तर दिया। अच्छा आपकी ईमानदारी की सराहना करते हुए मैं आपको बाद में मेरे पीछे आने की अनुमति दूँगा, देवेश ने धीरे से सिर हिलाया। बीहा की खूबसूरत आँखें चमक उठीं और वह तुरंत बहुत खुश हो गई। बहुत धन्यवाद छोटे भाई, आपके दास अब से आपकी सेवा करने की पूरी कोशिश करेंगे और आपको कभी निराश नहीं करेंगे। और आप कैसे चाहेंगे कि आपका दास आपको बाद में कॉल करे? क्या मास्टर ठीक हैं? उसके चेहरे पर, उसके गालों पर लाली की एक हल्की सी झलक थी, मानो वह प्यार में डूबी कोई शर्मीली युवा युवती हो, जो एक आकर्षक अपील पैदा कर रही हो। शेंतु इस प्रदर्शन को स्तब्ध होकर देखता रहा और अनजाने में अपना सिर हिलाते हुए बोला, महिला, तुम वास्तव में अभिनय करना जानती हो। अगर मैं तुम्हारे बारे में पहले से ही सब कुछ नहीं जानता होता तो मैं जल्द ही तुमसे धोखा खा जाता। जिसने भी उसे इस रूप में देखा, उसे अनिवार्य रूप से उसके लिए कुछ दया महसूस होगी और अपनी सतर्कता कम करनी होगी। आप मालिक और गुलाम यहाँ अच्छे से खेलें, मैं आपको अब और परेशान नहीं करूँगा, शेंतु ने कहा। देवेश, क्या मैं यहाँ रहने के लिए कोई जगह चुन सकता हूँ? हाँ, देवेश ने सिर हिलाया। बहुत धन्यवाद, शेंतु मुस्कुराया और जाने ही वाला था, लेकिन इससे पहले कि वह जा पाता, देवेश ने एक जेड बोतल उसकी ओर फेंक दी, जिससे उसने पूछा, यह क्या है? सेंट पिल्स की एक बोतल। खेती के लिए उनका उपयोग करें। शेंतु हंसे, भाई सचमुच विचारशील है, बेझिझक बाहर जाओ, मैं अपनी दिव्य इंद्रिय को बंद कर दूँगा ताकि मैं कुछ भी न सुन सकूँ। बड़े अर्थ से ऐसा कहकर वह गुफाओं में अंतर्धान हो गया। मास्टर, ऐसा लगता है कि आप काफी थक गए हैं, क्या आप चाहेंगे कि आपका गुलाम आपके कंधों की मालिश करने में मदद करे? बीहा ने कहा और अपनी खूबसूरत आँखें देवेश पर टिका दी। उसकी पतली सफेद गर्दन लाल हो रही थी और उसकी साँसें गर्म होने लगी थीं।
ऐसा कहते हुए देवेश के सहमत होने या असहमत होने की प्रतीक्षा किए बिना वह हल्के से आगे बढ़ी और उसके पीछे शान से बैठ गई। अपने कोमल शरीर को धीरे से उसकी पीठ पर दबाते हुए उसने अपने दो हाथों से देवेश के कंधों को धीरे से मसल दिया। उसकी हरकतें बहते पानी की तरह कोमल थीं, जैसे वह अपने सबसे प्रिय व्यक्ति को छू रही हो, और उसने जो ताकत का इस्तेमाल किया वह बिल्कुल सही था। एक अकथनीय शक्ति उसकी उंगलियों के माध्यम से देवेश के शरीर को उत्तेजित कर रही थी, जिससे वह अनजाने में आराम कर रहा था। सारा तनाव उसने बना लिया था। गुई जू से निपटने से उसकी आत्माएँ जागृत हो गईं और फिर से ऊर्जावान हो गईं। देवेश ने टिप्पणी की, आपका कौशल प्रभावशाली है। मुझे खुशी है कि मास्टर को यह पसंद है। बीहा ने ऑर्किड की गंध छोड़ते हुए देवेश के कान में फुसफुसाया, इस दासी के पास अन्य कौशल नहीं है, लेकिन वह जानती है कि दूसरों की अच्छी तरह से सेवा कैसे करनी है। पुरुषों की सेवा कैसे करें, देवेश ने व्यंग्य किया। देवेश की चिढ़ाने को दिल पर न लेते हुए बीहा चंचलता से हंसा। अच्छा, मुझ पर अपनी सेडक्शन टेक्निक का इस्तेमाल करने की कोशिश मत करो, यह पूरी तरह से बेकार है, देवेश ने सपाट शब्दों में कहा। बिया की हरकतें सख्त हो गईं और उसने तुरंत अपनी तकनीक वापस ले ली। आपके दास का इसका उपयोग करने का इरादा नहीं था, कृपया बुरा न माने मास्टर। अगर मुझे एक महिला चाहिए तो अगले पत्थर के कमरे में दो लोग हैं जिनकी मासूमियत अभी भी बरकरार है। आपके लिए मुझे बहकाने की कोशिश करना व्यर्थ है। मालिक को यह नापसंद है कि मेरा शरीर अब शुद्ध नहीं रहा। बीहा ने कड़वाहट से मुस्कुराते हुए अचानक सुझाव दिया, क्या आप चाहेंगे कि आपका दास उन दो छोटी लड़कियों को प्रशिक्षित करे? मुझे विश्वास है कि मैं उन दो महिलाओं को मास्टर के आकर्षण के प्रति सभी प्रतिरोध को देने पर मजबूर कर सकता हूं और अपनी स्वतंत्र इच्छा से खुद को, शरीर और आत्मा को आपके सामने पेश करने की पहल कर सकता हूं। देवेश का चेहरा काला पड़ गया। तुम्हें रुकने की इजाजत देने का मुझे कुछ अफसोस है। बिया ने बोलना जारी रखने की हिम्मत नहीं की और इसके बजाय जानबूझकर या अनजाने में अपने गर्म, कोमल शरीर और आश्चर्यजनक रूप से लोचदार चोटियों को उसकी पीठ पर दबाते हुए देवेश की सेवा करने पर ध्यान केंद्रित किया। थोड़ी देर बाद देवेश ने हाथ हिलाया, तुम पीछे हटो, रहने के लिए जगह ढूंढो। अगर मुझे आपसे कुछ चाहिए तो मैं फोन करूंगा। मेरे निर्देशों के बिना तुम्हें यहां प्रवेश की अनुमति नहीं है। हाँ, बिया उठी और इत्मीनान से बाहर निकल गई। उसके जाते समय उसका भरा हुआ गोलाकार निचला हिस्सा लयबद्ध तरीके से हिल रहा था। अगले पत्थर वाले कमरे के अंदर हे मियाओ दीवार के सहारे झुकी हुई थी, उसके कान को दबा रही थी। अचानक आक्रोश के साथ बोली, बड़ी बहन, देवेश वास्तव में उस घटिया महिला बीहा के साथ जुड़ा हुआ था, बेशर्म। मुझे लगता है कि भविष्य में हमें उससे सावधान रहना चाहिए। वह जाओ चुपचाप फर्श पर पालथी मारकर बैठा रहा। गुईजू आधे महीने तक नहीं दिखा और किसी को नहीं पता था कि वह क्या कर रहा था। इस दौरान देवेश पूरी तरह से खेती पर ध्यान केंद्रित कर रहे थे। पहाड़ के पत्थर के कमरों के अंदर हे जाओ, हे मियाओ, शेंतु और बिया सभी चुपचाप रहते थे, विशेष रूप से बिया जिसने देवेश की सेवा करने का वचन देने के बाद अपने सभी दुष्ट व्यवहार वापस ले लिए थे। वह किसी भी अन्य की तुलना में अधिक आज्ञाकारी हो गई थी। अब वह थोड़ी सी भी फिजूल खर्ची नहीं करती थी। जब तक देवेश उसे नहीं बुलाता, वह चुपचाप अपने पत्थर वाले कमरे में पड़ी रहती। वह स्पष्ट रूप से जानती थी कि वह गुईजू जैसे चरित्र को आगे नहीं बढ़ा सकती है, इसलिए यदि वह जीना चाहती है तो वह केवल देवेश को खुश करने के लिए कड़ी मेहनत कर सकती है।
जब तक देवेश उससे खुश था, संभावना थी कि वह जीवित रहेगी। इस उद्देश्य के लिए उसने लू गुई चेन को धोखा देने में संकोच नहीं किया और अपना संकल्प दिखाने के लिए संचार प्रकार की वह कलाकृति भी देवेश को सौंप दी जिसका उपयोग वह अन्य पर्पल स्टार कृषकों से संपर्क करने के लिए करती थी। हालाँकि देवेश ने जितनी बार भी उसे फोन किया, उसने कभी भी उसके साथ कुछ भी अनुचित नहीं किया, जिससे बिया को बहुत भ्रम हुआ। वह यह भी सोचने लगी कि क्या देवेश को उस क्षेत्र में कुछ समस्याएँ थीं, अन्यथा वह उसके जैसी सुंदरता के प्रति इतना उदासीन क्यों होता। उसने यह स्पष्ट रूप से स्पष्ट कर दिया था कि वह विरोध नहीं करेगी, तो क्या यह वास्तव में संभव था कि वह थोड़ा सा भी प्रलोभित न हुआ हो। जब ऐसे मामलों की बात आती है तो गर्म खून वाले युवकों में हमेशा अथाह इच्छा होती है, तो शारीरिक विकलांगता के अलावा इसका और क्या कारण हो सकता है। जैसे जैसे बिया को और अधिक संदेह होता गया, उसने देवेश की ओर जो नजर डाली वह धीरे धीरे बदलने लगी, यहाँ तक कि उसके प्रति कुछ सहानुभूति भी महसूस करने लगी। इस दिन जब देवेश खेती कर रहा था, उसने अचानक देखा कि कुछ ठीक नहीं है और उसने जल्दी से अपनी आंखें खोली और पाया कि गुइजू उसके सामने चुपचाप खड़ा था, उसकी आंखें उसे घूर रही थीं। देवेश का शरीर अकड़ गया और हृदय आश्चर्य से भर गया। उसकी दिव्य भावना पहले से ही काफी शक्तिशाली थी, लेकिन उसे पता भी नहीं चला कि गुइजू कब यहाँ आ गया। इस बूढ़े व्यक्ति की साधना बहुत गहरी थी। क्या सीनियर के पास कुछ ऐसा है जो उसे मुझसे चाहिए? देवेश ने पूछा। छोटे बच्चे, क्या तुम हमारे समझौते के बारे में भूल गए हो? गुइजू ने कुछ हद तक असंतुष्ट होकर पूछा। मैंने तुम्हें केवल इसलिए यहाँ रहने की अनुमति नहीं दी ताकि तुम अपनी ताकत में सुधार कर सको। स्वाभाविक रूप से मैं नहीं भूला हूं, लेकिन इस महाद्वीप के आसपास का स्थान अभी भी पूरी तरह से स्थिर नहीं हुआ है। देवेश ने स्पष्ट रूप से उत्तर दिया, कहने से पहले एक पल के लिए झिझकते हुए, भले ही मैं द वॉयड का पता लगाने के लिए जगह फाड़ दूं, फिर भी मैं किसी भी चीज की जांच करने में असमर्थ हूं, लेकिन अगर वरिष्ठ चिंतित हैं तो मैं अन्य संबंधित मामलों की जांच शुरू कर सकता हूं। और क्या मायने रखता है? गुइजू ने भ्रमित भाव दिखाया। सात रंग का आसमान। अगर मैंने गलत अनुमान नहीं लगाया है तो यह सात रंग का आसमान ही असली पिंजरा है जिसने हमें यहाँ फंसा रखा है। इसके कारण सीनियर सीधे यहाँ से निकलने में असमर्थ है। वास्तव में गुइजू की आंखें चमक उठीं और स्वीकार किया, तुम्हारी दृष्टि खराब नहीं है छोटे बच्चे। इस महाद्वीप का आकाश सभी अराजक रसातल के उतार चढ़ाव वाले ऊर्जा क्षेत्रों का एक समामेलन है, जो इसे अराजक रसातल की तुलना में और भी अधिक मुड़ और अराजक बनाता है, और इसमें प्रवेश करने पर किसी के लिए भी अपनी दिशा का ज्ञान बनाए रखना असंभव हो जाता है। यही कारण है कि कोई भी इस महाद्वीप से दूर नहीं जा सकता। आप इसे देख पाने में सक्षम हैं। यह इस बूढ़े मास्टर के लिए आश्चर्य की बात है। वास्तव में इसकी जांच होनी चाहिए। इतना कहकर उसने देवेश को पकड़ लिया और बिजली की तरह पहाड़ की गुफा से बाहर उड़ गया और एक क्षण बाद मुख्य भूमि के ऊपर आकाश में पहुंच गया। जब देवेश को होश आया तो उसे पता चला कि वह पहले से ही महाद्वीप से दस हजार किलोमीटर ऊपर खड़ा है। ध्यान से देखो, तुम क्या देख सकते हो? गुइजू देवेश के बगल में खड़ा हुआ और इशारा किया। देवेश ने सिर हिलाया और अपनी दिव्य भावना को सभी दिशाओं में छोड़ दिया। थोड़ी देर के बाद उन्होंने भौहें चढ़ाई, यह स्थान वास्तव में अव्यवस्थित है। मेरी दिव्य भावना आगे बढ़ने का सही रास्ता खोजने में असमर्थ है। ओवरलैपिंग ऊर्जा क्षेत्र मेरी दिशा की भावना को गंभीर रूप से बाधित कर रहे हैं।
वरिष्ठ का अनुमान है कि यह अराजक क्षेत्र कितना व्यापक है? गुईजू ने जवाब देने से पहले एक पल के लिए सोचा, यह महाद्वीप बहुत बड़ा नहीं है, इसलिए इस अराजक बाधा का दायरा बहुत व्यापक नहीं होना चाहिए। मेरा अनुमान है कि यह कई हजार किलोमीटर जितना छोटा से लेकर दस हजार किलोमीटर जितना बड़ा होगा। जब मैं अंतरिक्ष को तोड़ता हूं तो मैं अधिकतम छह या सात सौ किलोमीटर की यात्रा कर सकता हूं। यदि यह क्षेत्र इतना चौड़ा है तो इसका मतलब है कि मुझे इसे पार करने के लिए कम से कम एक दर्जन बार अंतरिक्ष को तोड़ना होगा, और मैं एक भी नहीं बना सकता इस प्रक्रिया में गलती। देवेश ने भौहें सिकोड़कर सिर हिलाया, मुश्किल होगी। अगर आपको लगता है कि इसे संभालना बहुत मुश्किल है तो मेरे पास आपको जीवित रखने का क्या कारण है? गुईजू ने उपहास किया, मैं अब तुम्हें मार भी सकता हूँ, तुम्हारी आत्मा की खोज करूंगा, फिर बाहर निकलने का अपना रास्ता खोजूंगा। देवेश बस हंसा, यह आखिरी उपाय की बात है। जब तक यह बिल्कुल आवश्यक न हो जाए, वरिष्ठ ऐसा नहीं करना चाहते, ठीक है। गुईजू ने ठंडी आवाज में कहा, इस मामले में जल्दबाजी नहीं की जा सकती। वरिष्ठों को अगले आधे महीने तक धैर्य रखना चाहिए। आधा महीना बीत जाने के बाद इस महाद्वीप के चारों ओर का स्थान स्थिर हो जाना चाहिए और मैं हमारी समस्या का समाधान खोजने का प्रयास करूंगा। लगता है कोई और विकल्प नहीं है, गुईजू ने असहायता से सिर हिलाया। क्या सीनियर के पास कोई अन्य निर्देश हैं? यदि नहीं तो जूनियर छुट्टी ले लेगा। हिलना मत, ऐसा कहते हुए गुईजू ने देवेश के कंधे पर अपना हाथ रखा और फिर तेजी से एक ठंडी शक्ति डाली जो देवेश के शरीर में घुस गई और उसके शरीर के अंदर और बाहर के हर हिस्से की जांच करने लगी। देवेश का चेहरा पीला पड़ गया, न जाने क्यों गुईजू अचानक उसके खिलाफ इस तरह का व्यवहार कर रहा था। एक क्षण बाद गुईजू का रूप थोड़ा बदल गया क्योंकि उसने अपना दूसरा हाथ उठाया, जिससे उसके ऊपर कुछ दिखाई देने लगा। दानव रहस्यवादी टोम। देवेश का चेहरा अचानक बदसूरत हो गया क्योंकि उसने गुईजू की ओर सतर्कता से देखा। क्या आपको लगता है कि यह बूढ़ा मास्टर आपके शरीर के अंदर इस भंडारण कलाकृति को महसूस करने में असमर्थ होगा? गुईजू ने उपहास किया। इस बूढ़े मास्टर ने इस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन अब इसे देखकर यह थोड़ा अजीब है। आपको यह कहां से मिला? देवेश ने ईमानदारी से उत्तर दिया, जिस सितारे पर मेरा जन्म हुआ है। क्या अंदर किसी प्रकार की विरासत थी? गुईजू ने पूछना जारी रखा। हाँ, देवेश अंदर से काफी हैरान महसूस कर रहा था, लेकिन उसके चेहरे पर शांति का भाव बना हुआ था। कोई आश्चर्य नहीं कि आपके शरीर के अंदर दो अलग अलग ताकतें हैं। आपके भीतर कुछ अज्ञात बाहरी ऊर्जाएं भी निवास कर रही हैं। देवेश समझ गया कि गुईजू जिस बाहरी ऊर्जा का जिक्र कर रहा था, वह उसकी पीठ पर बने ड्रैगन सम्राट और फीनिक्स महारानी के टैटू थे। छोटे बच्चे, क्या तुमने कभी इन दोनों शक्तियों को एक साथ मिलाने के बारे में सोचा है? गुईजू ने अचानक पूछा। उन्हें एक साथ मिलाना, देवेश स्तब्ध रह गया। और आपके भीतर दो अलग अलग प्रकार की शक्तियां हैं, लेकिन क्या आपको उनका उपयोग करना असुविधाजनक नहीं लगता? उनके गुण एक दूसरे के बिल्कुल विपरीत हैं, और एक का उपयोग करने के लिए क्या आपको दूसरे को दबाना नहीं पड़ेगा? हाँ, यदि आप इन दोनों ताकतों को एक साथ जोड़ सकते हैं तो आपकी ताकत में धरती हिला देने वाले बदलाव आएंगे। कृपया मुझे अपना मार्गदर्शन दें, वरिष्ठ देवेश ने तुरंत पूछा। गुईजू के शब्दों ने उसके लिए एक बिल्कुल नई दुनिया खोल दी थी, जिससे वह उत्साहित हो गया था। हालांकि गुईजू ने बस अपनी आंखें घुमाई, मुझे इसके बारे में कुछ भी कैसे पता चलेगा?
यह आपका काम है, आप स्वयं समाधान खोजें। इस बूढ़े मास्टर ने एक बार किसी को बर्फ और ज्वाला की विशेषता शक्ति को पूरी तरह से एक साथ मिलते हुए देखा था, लेकिन वह एक अद्वितीय प्रतिभा था। आप इसे पूरा करने में सक्षम हैं या नहीं, यह आपके अपने प्रयासों पर निर्भर है। इस बूढ़े गुरु को ऐसे मामलों में कोई अनुभव नहीं है। देवेश फूट फूट कर मुस्कुराया, फिर सीनियर ने अचानक मुझसे ऐसा क्यों कहा? क्योंकि इस बूढ़े गुरु को लगता है कि आपकी ताकत जितनी अधिक होगी, उतनी ही अधिक संभावना है कि आपको यहाँ से निकलने का रास्ता मिल जाएगा। और भले ही आपकी ताकत दस गुना बढ़ जाए, आप इस बूढ़े मास्टर की हथेली से बच नहीं पाएंगे। इसलिए यह बूढ़ा मास्टर आपके मजबूत होने के बारे में चिंतित नहीं है और इसके बजाय इसके लिए तत्पर है। गुइजू ने पूरी तरह से चिल्लाते हुए कहा, देवेश की आंखों में नहीं डाल रहे। आधी हकीकत, देवेश ने कड़वाहट से सिर हिलाया। एक ओरिजिन किंग स्टार मास्टर स्तर के कृषक को वास्तव में देवेश जैसे छोटे कृषक की परवाह करने की आवश्यकता नहीं थी। ओह, आपके पास इस भंडारण कलाकृति के अंदर एक अजीब पेड़ है। इस स्तर तक बढ़ने में कितने हजार साल लगे? गुइजू ने अचानक कहा, जब उसकी दिव्य भावना देवेश के दानव रहस्यवादी टोम के चारों ओर घूम रही थी। दिव्य वृक्ष के अस्तित्व ने उसे आश्चर्यचकित कर दिया। देवेश के बदसूरत चेहरे की परवाह न करते हुए उसने डेमन मिस्टिक टोम के अंदर के रहस्यों को खंगालना जारी रखा। यह स्पिरिट लिक्विड, स्पिरिट मिल्क और स्पिरिट क्रीम वास्तव में खराब नहीं है, गुइजू ने आश्चर्यचकित होना जारी रखा। यह क्रीम सेंट किंग ग्रेड होनी चाहिए। वरिष्ठ, क्या आप मेरी चीजें मुझे वापस कर सकते हैं? देवेश ने बिप्सी से पूछा। उसका चेहरा बिल्कुल काला हो गया था। गुइजू ने कहा, क्या आप डरते हैं कि यह बूढ़ा मालिक आपके खजाने को पसंद करेगा? आपको इसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। हालांकि ये चीजें आप जैसे किसी व्यक्ति के लिए काफी अच्छी हो सकती हैं, लेकिन इस पुराने मास्टर के लिए ये सभी बेकार हैं और मेरे पास इन्हें छीनने का कोई कारण नहीं है। इतना कहकर वह देवेश की संपत्ति को खंगालता रहा। हालांकि अचानक उसका रूप बदल गया और उसने कहा, तुम्हारे पास वास्तव में इस तरह की चीज है क्या? देवेश स्तब्ध था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि गुइजू को डेमन मिस्टिक टोम के अंदर क्या मिला था जिसके लिए वास्तव में इतनी बड़ी प्रतिक्रिया हुई थी। आपको ये कहां से मिले? गुइजू ने पूछा और उसने तीन पत्थर निकाले और उन्हें अपने हाथ में पकड़ लिया। इनमें से एक पत्थर गहरे लाल रंग का था और उसके अंदर भारी मात्रा में ब्लड क्यूई थी। यह ब्लड एसेंस स्टोन था जिसे देवेश ने कुछ समय पहले प्राप्त किया था। अन्य दो वास्तव में अजीब गहरे काले रंग के गोल पत्थर थे। इन दो गोल पत्थरों की सतह पर मानव मेरिडियन की तरह कई नसें दौड़ रही थीं और अगर कोई ध्यान से सुनता तो वे उनसे आने वाली लयबद्ध थपथपाहट सुन पाते। गुइजू की अभिव्यक्ति में भारी बदलाव देखकर देवेश की नजर भी गंभीर हो गई, क्योंकि उसे एहसास हुआ कि इन दो गहरे काले गोल पत्थरों की उत्पत्ति असाधारण होनी चाहिए। तुम्हें ये चीजें कहां से मिली? गुइजू ने फिर पूछा। देवेश ने ईमानदारी से उत्तर दिया, ये दोनों गहरे काले रंग के गोल पत्थर उन्हें अलग अलग स्थानों पर विभिन्न संयोगों और अवसरों से प्राप्त हुए थे। जहां तक ब्लड एसेंस स्टोन की बात है, उसने इसे टोंग जुआन क्षेत्र में किसी और से छीन लिया था।
देवेश केवल ब्लड एसेंस स्टोन की भूमिका और उपयोग को समझता था और उसने कई बार इसका उपयोग भी किया था, लेकिन आज तक उसे अभी भी नहीं पता था कि दो गहरे काले गोल पत्थर क्या थे। वरिष्ठ, क्या आप इन दो अजीब पत्थरों को पहचानते हैं? देवेश ने गुईजू की प्रतिक्रिया देखी और कुछ घबराहट के साथ पूछा। जब गुईजू ने दो गहरे काले गोल पत्थरों को गहराई से देखा तो उसकी आँखें चमक उठीं। ऐसा लग रहा था जैसे वह अपनी दृष्टि से उनकी सतह पर जटिल रेखाओं का पता लगा रहा हो, जबकि उनके अंदर से आने वाली हल्की फुल्की बड़बड़ाहट को सुन रहा हो। थोड़ी देर तक अपना सिर हिलाते हुए बोला, ऐसा लगता है आप नहीं जानते कि ये चीजें क्या हैं। मुझे उम्मीद है कि सीनियर इस जूनियर के संदेह को दूर कर सकते हैं, देवेश ने ईमानदारी से पूछा। गुईजू ने ब्लड एसेंस स्टोन और दो गहरे काले गोल पत्थरों को वापस डेमन मिस्टिक टोम में फेंकने से पहले मुस्कुराया और फिर देवेश को वापस सौंप दिया और रहस्यमय तरीके से टिप्पणी की, उन्हें अच्छी तरह से उठाओ। एक दिन तुम समझ जाओगे और इन चीजों के लिए बहुत अधिक खनिज सार की आवश्यकता होती है। यदि आपको उन्हें खिलाने के लिए कोई दुर्लभ अयस्क नहीं मिल रहा है तो कलाकृतियां भी काम करेंगी। इस वाक्य को छोड़ने के बाद बिना कोई दूसरा शब्द बोले गुईजू गायब हो गया। देवेश आकाश में अकेला रह गया, पहले से भी अधिक भ्रमित। गुईजू स्पष्ट रूप से देवेश को यह बताने को तैयार नहीं था कि वह क्या जानता था, जिससे देवेश काफी उदास था। हालाँकि अकेले गुईजू के शब्द काफी दिलचस्प थे। उन्होंने दो गहरे काले गोल पत्थरों का जिक्र करते हुए कहा था कि उन्हें अच्छी तरह से पालें। हालाँकि उसे दो पत्थर कैसे उठाने चाहिए थे? ऐसा नहीं है कि वे जीवित वस्तुएँ थीं। समझ में नहीं आ रहा है और अभी बहुत अधिक चिंता होने के कारण देवेश ने दिव्य वृक्ष से कहा कि वह दानव मिस्टिक टोम को उसके शरीर में लौटाने से पहले गहरे काले गोल पत्थरों की सावधानी पूर्वक निगरानी करना जारी रखे। मध्य पर्वत के समतल क्षेत्र पर वापस उतरते हुए देवेश ने देखा कि एक खतरनाक और क्रूर जोड़ी उसकी ओर घूर रही थी, जैसे कि मालिक चाहता था कि वे उसे पूरा निगल सकें। जाहिर है यह यूशी की ओर से था। उसकी ताकत बहुत पहले बहाल हो गई थी। आखिरकार गुईजू को उसे अनिश्चित काल तक रोकने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। इन दिनों उसने अपनी निगाहें पहाड़ से नहीं हटाई थीं। उसका सुंदर और भव्य रूप अब तक पूरी तरह से नष्ट हो चुका था। उसके बाल बिखरे हुए थे और उसकी आँखें खून से लथपथ थीं जब वे देवेश की ओर घूर रहे थे, जो एक अथाह घृणा और क्रोध को प्रकट कर रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे वह उसकी त्वचा को छीलने, उसका मांस खाने और उसका खून पीने के लिए इंतजार नहीं कर सकती थी। हालाँकि उसने हे जाओ और हे मियाओ से सब कुछ सीखा था और जानती थी कि देवेश ने उन्हें एक पत्थर के कमरे में फेंकने और उन्हें अनदेखा करने के अलावा कुछ नहीं किया था। यह सब उसे उसके पिछले कार्यों के लिए दंडित करने के तरीके के रूप में किया गया था। यूशी अभी भी कुछ हद तक थी यह स्वीकार करने में असमर्थ, यह महसूस करते हुए कि देवेश एक उग्र, भयावह और अपमानजनक जूनियर के अलावा और कुछ नहीं था। उसने जो कुछ भी अनुभव किया उसे वह बड़ी शर्म की बात मानती थी और इसके बारे में अपने गुस्से को छिपाने का कोई प्रयास नहीं करती थी। अभी यहाँ फंसे हर किसी को एक उच्च शक्ति के सामने अपना सिर झुकाना था, इसलिए उसने कोई भी जल्दबाजी करने की हिम्मत नहीं की और केवल इस लड़के की ओर जानलेवा दृष्टि से देखकर अपना असंतोष और गुस्सा व्यक्त करने में सक्षम थी।
देवेश ने उसे न देखने का नाटक किया और उसके ठीक पीछे चला गया और पहाड़ में गायब हो गया। यूशी ने अपनी खूबसूरत आँखें बंद कर लीं और अपने मूड को शांत करने के लिए गहरी सांस ली। यह लड़का सोचता है कि गुईजू की शरण में वह पूरी तरह से सुरक्षित है, लेकिन वह यह महसूस करने में विफल रहता है कि वह पहले ही मर चुका है। लू गुई चेन अचानक यूशी के पास आया और उपहास किया, एक बार जब गुईजू यहाँ से बाहर निकल सकता है तो वह निश्चित रूप से उसे जाने नहीं देगा बंद। मृत्यु वह सब होगी जो उसका इंतजार कर रही होगी। मुझे यह बताने में परेशानी क्यों? यूशी ने अपनी आँखें खोली और लू गुई चेन की ओर ठंडी नजर डाली। क्या तुम्हें उससे नफरत नहीं है? उसने आपके शिष्य को मार डाला, फिर आपकी अन्य दो शिष्याओं को उस गुफा में ले गया। उन्होंने क्या सहा? मुझे लगता है कि आप मुझसे बेहतर जानते हैं। उसने तुम्हें अपमानित किया तो तुम उससे नफरत कैसे नहीं कर सकते? क्या तुम उसे अपने हाथों से मारना नहीं चाहते? यह मेरा व्यवसाय है, इसका आपसे कोई लेना देना नहीं है, यूशी ने खर्राटा लिया। लू गुई चेन ने मुस्कुराते हुए कहा, बेशक यह मुझसे संबंधित है, मैं उसका जीवन भी चाहता हूँ। सचमुच कुछ दिन पहले आप इतने खुश थे कि उसके लिए अपनी पूंछ हिला रहे थे, है न? लू गुई चेन ने शर्मिंदा होकर अपनी नाक खुजाते हुए कहा, परिस्थिति ने मुझे ऐसा करने के लिए मजबूर किया। क्या आपको लगता है कि मुझे इस तरह के व्यक्ति के सामने झुकने में मजा आता है? यदि गुई जू की सुरक्षा नहीं होती तो मैं जब चाहूं उसे मार सकता हूं। लू गुई चेन, मैं आपसे एक प्रश्न पूछूँगा, आप ईमानदारी से उत्तर दें। यूशी ने अचानक उसकी ओर गंभीरता से देखा। क्या मेरे शिष्य वेई वू, क्या उसने इस घटना से पहले आपके पर्पल स्टार से संपर्क किया था? आपने उससे क्या लाभ का वादा किया था कि वह मेरे साथ विश्वासघात करने और स्वॉर्ड यूनियन को धोखा देने में संकोच नहीं करेगा? यूशी गंभीर रूप से चिल्लाया। लू गुई चेन की आँखें थोड़ी सी सिकुड़ गईं, इससे पहले कि उसने हँसते हुए कहा, तुम्हारा क्या मतलब है? मैं नहीं समझता। आप ठीक ठीक जानते हैं कि मेरा क्या मतलब है। यह हिसाब देरसवेर मैं तुमसे चुकता कर दूँगा। इसके अलावा यदि तुम उस जूनियर की जान चाहते हो तो खुद ही उसे मार डालो। यह मत सोचना कि मुझे चिढ़ाकर मैं तुम्हारा काम कर दूँगा। मैं इतना मूर्ख नहीं हूं। यूशी ने मुड़ने और दूर जाने से पहले थूका, यहां तक कि वह लुगुई चेन की उपस्थिति में भी रहने को तैयार नहीं थी। उसकी पीठ की ओर देखते हुए लुगुई चेन की अभिव्यक्ति उदास हो गई। उसने उम्मीद नहीं की थी कि यूशी इस बिंदु पर अपना गुस्सा निगल लेगी। सामान्य ज्ञान के अनुसार देवेश द्वारा अपनी दो महिला शिष्याओं को उठा ले जाने और फिर अपमानित किए जाने के बाद यूशी को सारी हिचकिचाहट खो देनी चाहिए थी और उसे मारने के लिए बेताब होकर अंदर भागना चाहिए था। लू गुई चेन को समझ नहीं आया कि यूशी अब भी कैसे शांत रह पाई। पहाड़ के पत्थर के कमरों के अंदर देवेश चिंतन में खोया हुआ आत्मा के तरल पदार्थ की धारा को बहते हुए देख रहा था। गुईजू के शब्दों ने आज उसे एक ऐसी संभावना के प्रति जागृत कर दिया था जिसके बारे में उसने पहले कभी सोचा भी नहीं था। क्या उसके शरीर के अंदर की दो विपरीत शक्तियां सचमुच एक साथ मिल सकती हैं?
उन्होंने ट्रू यांग सीक्रेट आर्ट की खेती की, अपने शरीर को ट्रू यांग सेंट क्यूई से भर दिया, लेकिन अडिग गोल्डन कंकाल के अंदर की ऊर्जा बुरी शक्ति से भरी थी। जब भी देवेश लड़ता था, वह इनमें से केवल एक बल का उपयोग करने में सक्षम होता था, जबकि दूसरे को अस्थायी रूप से छोड़ देता था। उसने हमेशा सोचा था कि ट्रू यांग सेंट क्यूई को विकसित करने का उद्देश्य उसके अडिग स्वर्ण कंकाल के अंदर की बुरी शक्ति को दबाना था, लेकिन अब जब उसने इसके बारे में ध्यान से सोचा तो ऐसा नहीं होना चाहिए। क्योंकि अपने दानव देवता परिवर्तन का उपयोग करने के बाद भी, बुरी ऊर्जा को अपने शरीर में भरने की अनुमति देने के बाद भी, देवेश ने अपनी मानवता या तर्क करने की क्षमता नहीं खोई और एक राक्षस बन गया जो अपने माता पिता को भी नहीं पहचान सका। उसने कभी भी इन दो विपरीत विशेषता वाली शक्तियों को एक साथ मिलाने के बारे में सोचा भी नहीं था और शायद ही उसने कल्पना भी की थी कि उनका संलयन कैसा दिख सकता है। इसलिए वह इस समय थोड़ा खोया हुआ था। हालाँकि चूँकि गुइजू ने इसका उल्लेख करने की जहमत उठाई थी, इसमें कोई संदेह नहीं था कि इसमें कुछ सच्चाई थी। अभी के लिए देवेश ने उस पर विश्वास करना चुना। काफी देर तक इस मुद्दे पर विचार करने के बाद उन्होंने अपना फैसला लिया। अपने हौसलों को जगाते हुए वह एक प्रयास करने के लिए तैयार हुआ। अपनी सांसों को शांत करते हुए देवेश ने अपने शिरोबिंदु के माध्यम से बहने वाली सच्ची यांग सेंट क्यूई को अपने डेंटियन में वापस ला दिया। एक क्षण बाद उसके शरीर से शक्ति पूरी तरह खाली हो गई, जिससे वह थोड़ा असहज महसूस करने लगा। सारी ताकत खोने का यह एहसास उसने पहले भी कई बार अनुभव किया था, लेकिन उनमें से प्रत्येक बार अत्यधिक उपभोग के कारण था। यह पहली बार था जब उसने अपनी इच्छा से अपनी शक्ति बिखेरी थी। इसके बाद उसने सावधानी से अपने डेंटियन से ट्रू यांग सेंट क्यूई की एक छड़ी को अपने मेरिडियन में खींच लिया। उसने एक साथ अनमय स्वर्ण कंकाल से बुरी ऊर्जा का एक टुकड़ा निकाला और उसे उसी स्थान पर ले आया। जब दो विपरीत गुण वाली ऊर्जाओं का आमना सामना हुआ तो देवेश का शरीर कांप उठा और उसके चेहरे पर दर्द के भाव छा गए। वह अपनी शिरोबिंदु के अंदर इन दोनों शक्तियों के बीच हो रहे भीषण संघर्ष को महसूस कर सकता था। यह दो कृषकों के बीच जीवन या मृत्यु की लड़ाई की तरह था, जो एक अक्षमय खूनी दुश्मनी साझा करते थे। इस संघर्ष ने उनके शरीर पर बहुत दबाव डाला, जिससे उनके शिरोबिंदु उभरे और मुड़े हुए थे, जबकि विस्फोटों की हल्की आवाजें गूंज रही थीं। सच्चे यांग सेंट क्यूई और बुरी ऊर्जा एक दूसरे को नष्ट कर रहे थे। देवेश ने एक खीखी निकाली, उसकी अभिव्यक्ति अतुलनीय रूप से बदसूरत हो गई। थोड़ी देर बाद कुछ भी नहीं बचा, दोनों ऊर्जाओं को पारस्परिक विनाश का सामना करना पड़ा। पहला प्रयास असफलता में समाप्त हुआ। देवेश ने भौहें चढ़ा दी। यह पहली बार था जब उसने दोनों सेनाओं को एक साथ अपने मध्याह्न रेखा में समायोजित करने की कोशिश की थी, जिससे उसे एक असुविधाजनक और अमिट स्मृति मिली। बुरी शक्ति और उसका सच्चा यांग सेंट क्यूई उसके शरीर में एक साथ रह सकते थे क्योंकि वे अलग अलग स्थानों पर संग्रहित थे, कभी बातचीत नहीं करते थे। उन्हें एक साथ जोड़ना वास्तव में कठिन साबित होगा। देवेश, क्या तुम ठीक हो? उसने जाओ की आवाज पुकारी। ऐसा प्रतीत होता है कि वह यहाँ की गड़बड़ी के कारण चिंतित हो गई थी। मैं ठीक हूँ, देवेश ने ऊपर देखा और देखा कि हे जाओ, हे मियाओ बहनें उसके पत्थर के कमरे के बाहर खड़ी थीं, उसकी ओर देख रही थीं। वे दोनों कुछ झिझक रही थीं। यह देखकर देवेश के चेहरे के भाव बदल गए और उसने पूछा, क्या तुम्हें मुझसे कुछ चाहिए? हम मास्टर के साथ बाहर जाना चाहते हैं।
तब से आधे महीने से अधिक समय हो गया है, वह हमारी स्थिति के बारे में बहुत चिंतित होगी। साथ ही आप भी शांत हो गए हैं, ठीक है। हे जाओ ने कुछ हद तक शर्मिंदा महसूस करते हुए अपने होंठ भींच लिए। क्या आपने उसे पहले ही संदेश नहीं भेजा? देवेश ने हंसते हुए कहा, उसे चिंता करने की क्या बात है? आप जानते थे, वह जाओ स्तब्ध था। क्या तुम्हें लगा कि मुझे पता नहीं चलेगा? देवेश ने उनकी ओर देखा और सिर हिलाने से पहले एक क्षण रुककर हंसा। जाओ, अपने मालिक को बताओ कि मैंने तुमसे क्या कहा था। यदि उसने बदला लेने के लिए अपना समय बर्बाद करते हुए मेरे खिलाफ शिकायत करने की हिम्मत की तो मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। उसने जाओ ने सिर हिलाया और भौहें चढ़ाई, मैं उससे आग्रह करूंगा, लेकिन क्या आप भी थोड़ी छूट नहीं छोड़ सकते? मास्टर उसमें थोड़ा सेठ है। देवेश ने अपनी बात पूरी करने से पहले ही अपनी आंखें बंद कर लीं, जिससे हे जाओ और हे मियाओ ने एक असहाय दृष्टि का आदान प्रदान किया और अपने सिर हिलाते हुए दूसरी ओर मुड़ गए। उनके जाने के बाद बिया प्रकट हुई, उनकी लुप्त होती पीठों की ओर देखते हुए देवेश की ओर उत्सुक दृष्टि डालने से पहले एक हल्की सी हंसी निकाली। अंदर आए, देवेश ने उसे इशारे से बुलाया। बिया ने तुरंत एक सुखद मुस्कान दिखाई और शालीनता से अंदर कदम रखा। एक क्षण बाद देवेश के सामने पहुंची। उसके कोमल शरीर से एक अदृश्य आभा निकल रही थी जिसने उसे और अधिक उज्ज्वल और आकर्षक बना दिया। मास्टर जी का क्या हुक्म है? आपके लिए एक सवाल है। क्या आप कभी किसी ऐसे साधक से मिले हैं जिसने दो बिल्कुल अलग प्रकार की शक्तियों पर महारत हासिल की हो और उन्हें पूरी तरह से एक साथ मिलाने में सक्षम हो? देवेश ने उससे पूछा। दो पूरी तरह से अलग ताकतें? भी हाँ आश्चर्यचकित था। जैसे आग और पानी, जीवन और मृत्यु, प्रकाश और अंधकार। यह कैसे संभव हो सकता है? किसी भी एक गुण पर महारत हासिल करना एक जटिल और कठिन प्रक्रिया है। यहां तक कि महान गुरु भी अपना पूरा जीवन प्रयास करने में बिता सकते हैं, लेकिन अपनी ताकत के रहस्यों को पूरी तरह से समझने में असफल हो जाते हैं। फिर पानी और आग जैसी दो विपरीत शक्तियों को मिलाना चाहते हैं, जो गुण स्वाभाविक रूप से एक दूसरे को विकर्षित करते हैं। यह बहुत यथार्थवादी नहीं है। बी हा ने धीरे से मुस्कुराया। न जाने क्यों देवेश ने अचानक इतना गूढ़ प्रश्न पूछा। हालांकि अगर कोई वास्तव में पूरी तरह से ऐसा कर सकता है, जल और अग्नि दोनों गुणों में महारत हासिल करें, शायद वे ऐसी उपलब्धि हासिल कर सकें, लेकिन आपकी दासी इतने लंबे समय तक जीवित रहने के बावजूद उसने कभी ऐसे आश्चर्यजनक व्यक्ति का सामना नहीं किया है।